हेलो बच्चों, गुड मॉर्निंग। कैसे हो आप लोग? बढ़िया, फर्स्ट क्लास। तो आज आपका हो गया Math-Chem का सेवेंथ टेस्ट, और इस सेवेंथ टेस्ट में आपका टॉपिक था परम्यूटेशन एंड कॉम्बिनेशन। बहुत ही अच्छा टॉपिक है। मेन बात है कि इस टॉपिक में आपको जो आईक्यू लेवल है आपका, है ना, वो काम आता है। आप कितना सोच पा रहे हो क्वेश्चन के बारे में, वो काम आएगा। तो शुरू करते हैं इस चैप्टर के इस फर्स्ट क्वेश्चन को, इस टॉपिक के। और myself Devendra Agarwal, team math CLC Sikar. तो सुनो सुनो बात को। तो पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है आपसे, let a room there are eight bulbs, there are eight bulbs, और इसमें क्या कह रहा है आपसे, each having a separate switch. मतलब कुल मिला के ये है छोटी सी बात, एक कमरा है, एक कमरा है और कमरे में लगे हुए हैं आठ बल्ब जिनके अलग अलग स्विच हैं आठ। तो अब ये कह रहा है कि इस रूम को आप कितने तरीके से उसमें लाइट कर सकते हो। तो ये जो क्वेश्चन है आपको क्लियर तो ये हो ही रहा है क्या कि कम, यदि कम से कम एक बल्ब जला रहे रूम के अंदर तो लाइट होती रहेगी। तो सिंपल सी बात है, मेरे को ये तो पता चल गया कि आठ बल्ब हैं, आप उनमें से कम से कम एक बल्ब ऑन कर दोगे तो लाइट जल जाएगी। तो एक बात बताओ, टोटल नंबर ऑफ बल्ब्स कितने हैं? आठ। तो आपने को एक बल्ब चाहिए उसमें से, तो आठ में से एक बल्ब चुनने कितने तरीके हुए? Eight C one. यदि आपको दो बल्ब चुनने हैं तो उसके तरीके होंगे एट सी टू। तीन बल्ब चुनने हैं तो क्या हो जाएगा? एट सी थ्री, सही है ना। तो कोई भी तीन बल्ब जला दो आप, उसके बाद क्या हो जाएगा? एट सी एट, आठों के आठ बल्ब ऑन कर दिया आपने। तो इसका मतलब क्या हो गया, आप सारे बल्ब ऑन कर दोगे तब भी लाइट जल जाएगी, क्योंकि उसने साफ साफ बोल दिया है क्या, विद डिफरेंट इल्यूमिनेशन, मतलब उनके जो रोशनी है कमरे के अंदर वो विभिन्न प्रकार से होनी चाहिए। एक बल्ब जलाओगे तो कम रोशनी होगी, दो जलाओगे तो ज्यादा होगी, तीन जलाओगे तो और भी ज्यादा होगी। तो कुल मिला के अपने पास टोटल नंबर ऑफ वेज आ गए कितने, इतने। और ये आपको पता है क्या है, सम ऑफ बाइनोमियल कोएफिशिएंट, द्विपद गुणांकों का योग कितना हो जाएगा बताओ, टू की पावर एट और माइनस वन। क्यों? क्योंकि इसमें एट सी जीरो नहीं आ रहा। आगे बात समझ में, तो कितना हो जाएगा आंसर मेरा, टू फिफ्टी फाइव आ जाएगा। तो इसका आंसर कौन सा होगा, ऑप्शन नंबर थर्ड करेक्ट होगा। चलें आगे, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं क्वेश्चन नंबर टू पर। क्या कह रहा है क्वेश्चन नंबर टू में, let A be a set of n elements, जिसमें एन की वैल्यू कितनी है अपनी, ग्रेटर देन थ्री। तो नंबर ऑफ ट्रिपलेट पूछ रहा है आपसे कि कितने फॉर्म हो जाएंगे किससे, इस सेट ए से चुने गए एलिमेंट्स के द्वारा। तो बताओ उसमें कंडीशन इसने क्या रखी है कि कम से कम दो एलिमेंट क्या होने चाहिए, सेम होने चाहिए। चलो इस क्वेश्चन को रहने दो, पहले मैं आपसे एक बात पूछता हूं कि आपके पास एक सेट है जिसमें एन एलिमेंट्स हैं। चलो लिख लेते हैं एक अपन सेट ए मैंने बना लिया, इसमें एलिमेंट्स है मान लो x one, x two, x three, और ये कहां तक आ रहा है, एक्स एन तक। तो मेरा क्वेश्चन ये है कि मेरे को इसमें से एक एलिमेंट चुनना है तो मैं कितने तरीके से चुन सकता हूं बताओ। मेरे को एक एलिमेंट चाहिए तो कितने तरीके से ले सकता हूं मैं, एन तरीके से, है ना। एन में से कोई भी एक एलिमेंट उठाना है आपको तो एन सी वन, तो कितने तरीके हो गए टोटल, एन तरीके हो गए। तो इसका मतलब ये हो गया कि यदि मेरे को इसमें से एक्स चाहिए, कोई भी एक एलिमेंट लेना है तो कितने तरीके से ले सकता हूं, एन। यदि मेरे को इसमें से वाई चुनना है तो कितने तरीके से चुन सकता हूं, एन। जेड चुनना है तो कितने तरीके से चुन सकता हूं, एन। तो अब आपसे कह रहा है क्वेश्चन में कम से कम दो कोऑर्डिनेट सेम हो, यानी कि कम से कम एक्स वाई सेम हो जाए या वाई जेड सेम हो जाए या एक्स और जेड सेम हो जाए, तो ये हम कितने तरीके से काम कर सकते हैं। तो सुनो बात ध्यान से, तो मैंने क्या सोचा, इसको हटा दूं, तो सुनो, सबसे पहले मैंने क्या सोचा कि total, total number of triplet कितने फॉर्म हो सकते हैं बताओ जरा मेरे को। टोटल नंबर ऑफ ट्रिपलेट्स कितने हो जाएंगे बताओ। एक्स को चुनने के तरीके एन, वाई को चुनने के तरीके एन और जेड को चुनने के तरीके एन, तो टोटल कितने हो गए, एन क्यूब हो गए। अब आपसे क्या क्या पूछ रहा हूं मैं, अब मैंने पूछा कि अब मेरे को ये बताओ ये तीनों एक्स वाई जेड सेम नहीं हो तो ये काम हम कितने तरीके से कर सकते हैं। मतलब जो एक्स हमने चुन लिया वो नहीं चुना जाना चाहिए अगली बार वाई के लिए, वाई आपने चुन लिया तो जेड में वो एलिमेंट नहीं आए जो एक्स या वाई में आ चुका है पहले, तो इसका मतलब क्या हो गया, एक्स को चुनने के तरीके कितने हो गए बताओ, total number of triplets in which, in which x comma y and z are different. अब बताओ जिसमें तीनों अलग अलग हों, x, x y z तीनों सेम ना हो, ना कोई दो सेम हो, तो वो कितने प्रकार से हो जाएगा बताओ। पहले को चुनने के तरीके कितने हो गए एन, अब दूसरे के लिए चुनने के लिए तरीके कितने बच गए, एक तो चला गया किसमें, एक्स में, तो कितने बच गए बताओ, एन माइनस वन, और तीसरे के लिए कितना हो गया एन माइनस टू। तो ये हो गए जिसमें एक्स वाई जेड सेम नहीं है। तो अब मैं क्या करूं, इस टोटल में से माइनस कर दूं जिसमें एक्स वाई जेड सेम नहीं है, तो मेरे पास क्या आ जाएगा, at least two coordinates are equal are same, वो आ जाएगी कंडीशन, नहीं आ जाएगी बताओ, दो सेम होंगे या तीनों सेम होंगे, वो आ जाएगा। तो हमने क्या किया, टोटल कितना आया था एन क्यूब, उसमें से घटा दिया इसको, ये कितना है बताओ, इसको मल्टीप्लाई कर लें क्या, मल्टीप्लाई कर लेते हैं ना, एन स्क्वायर माइनस कितना आ जाएगा ये, ये आ जाएगा तुम्हारा n into n minus one, n square minus three n plus two. अच्छा लेकिन सुनो मेरी बात एक छोटी सी, क्या कि इसमें जो ऑप्शंस दे रखे हैं ना आपको, वो किसमें दे रखे हैं, N P three, N C three, इनमें दे रखे हैं। तो एक काम करो आप, एक काम करो, क्या करोगे बताओ, अभी कैंसिल आउट हो जाएगा n cube minus minus plus हो गया, तो ये आ जाएगा three n square minus two n, three n square minus two n. तो ये कितना आ गया, ये आ रहा है three n square minus two n आ रहा है, तो three n square minus two n आ गया, इसका मतलब ये हो गया कि इसमें three n square minus two n, तो इसका ऑप्शन नंबर थर्ड सही है। क्या सही है, ऑप्शन नंबर थ्री सही है। लेकिन इसमें क्या है, जब आप एन क्यूब ले रहे हो, एन क्यूब माइनस ये करोगे ना, तो इसको आप यदि मल्टीप्लाई कर दो किससे, ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर दो एन थ्री फैक्टोरियल से इसमें, लेकिन आप जब इसको सॉल्व कर रहे हो ना, देखो n cube minus n P three को, तो क्या हो जाएगा, n cube minus n P three का मतलब क्या हो गया, एन फैक्टोरियल अपॉन में कितना आ जाएगा, एन माइनस थ्री फैक्टोरियल। तो ऊपर क्या बचेगा, n into n minus one into n minus two बचेगा ना, तो ये और ये दोनों आंसर सेम हो जाएंगे, इसका मतलब इसका ऑप्शन नंबर सेकंड भी करेक्ट हो जाएगा। तो इसमें दोनों ही ऑप्शन सही हो रहे हैं, इसके सेकंड भी और थर्ड भी, दोनों ही आंसर सेम है, ठीक है ना। चलो चलें आगे, चलो नेक्स्ट।
The number of ways in which the letters of the word radius can be placed in the square of given figure so that no row remains empty. बताओ, कोई भी रो खाली नहीं रहनी चाहिए, इसको हम कितने तरीके से कर सकते हैं इस काम को? तो एक बात बताओ पहले तो आप मेरे को, रेडियस में कितने लेटर आ रहे हैं? तीन, सिक्स आ रहे हैं, तो छह लेटर आ रहे हैं। इसको मेरे को इस बॉक्सेस के अंदर डालना है और कंडीशन ये है कि कोई भी रो एम्प्टी नहीं आ रही है, यानी कोई पंक्ति खाली नहीं रहनी चाहिए। तो एक बात बताओ, टोटल नंबर ऑफ लेटर कितने हैं? सिक्स, छह को आप डालना है, तो मैंने एक पॉसिबिलिटी ये ले ली, चार, पांच और ये छह, ठीक है। तो चार एलिमेंट तो इसमें आ गई, बचे हुए दो एलिमेंट या तो इसमें चले जाए या इसमें चले जाएं, या एक एक दोनों में चला जाए। तो अब इस चीज को सोचना काफी टफ होगा कि मैं इनमें से कौन से वाले बॉक्सेस में एलिमेंट्स को डालूं। तो इन केस में क्या करोगे आप, ऐसे सोच के देखो कि छह एलिमेंट हैं और छह एलिमेंट को भरने के लिए इन बॉक्सेस में एक तो कंप्लीट रो ये चली गई और इनमें से कोई एक रो जा सकती है, सही है ना। यानी कि या तो ये रो खाली रह सकती है या फिर ये रो खाली रह सकती है। अपने पास जो मैक्सिमम पॉसिबिलिटी है वो मैं देख रहा हूं कि खाली कौन कौन से बॉक्स रह सकते हैं। तो या तो ये दोनों बॉक्स खाली रह सकते हैं, कौन से, फर्स्ट वाले, या फिर ऐसा हो सकता है कि इन दोनों में भर दिया और सेकंड बॉक्स खाली रह गया, सेकंड रो खाली रह गई, ऐसा भी हो सकता है इसका। लेकिन क्या ऐसा हो सकता है कि थर्ड जो रो है आपकी उसके सारे बॉक्स खाली रह जाएं? ऐसा नहीं हो सकता। क्यों? क्योंकि ये चार बॉक्सेज हैं और बचे हुए दो एलिमेंट डालने ही पड़ेंगे आपको, तो उस केस में थर्ड रो एम्प्टी रह ही नहीं सकती। तो इसका मतलब क्या हो गया, अपन को क्या कर, अपन क्या कर सकते हैं इसमें, अपन कर सकते हैं total minus arrangement, arrangement in which first row is empty, first row is empty, ठीक है ना, first row is empty minus arrangement in which second row is empty, second row is empty, ठीक है ना, सेकंड रो एम्प्टी है। तो इसमें क्या, अब कौन से केस बचेंगे जिसमें कोई भी रो एम्प्टी नहीं रहेगी। तो आप कर दो इसको, टोटल कितना हो गया बताओ, छह लेटर को आठ बॉक्सेस में डालना है तो कितना हो गया, eight C three, eight sorry eight C six into इनका अरेंजमेंट कितना हो गया बोलो, अलग अलग है ना लेटर सारे, सिक्स फैक्टोरियल माइनस अरेंजमेंट जिसमें पहला रो खाली रह गया, पहला रो खाली रह गया इसका मतलब सारे बॉक्स बिजी हो गए, तो कितने तरीके हो गए उसको भरने के, छह फैक्टोरियल माइनस सेकंड रो खाली रह जाए तब एक दो तीन चार पांच छह, तो फिर से क्या सिक्स फैक्टोरियल। अरेंज तो करना है बस, बाकी बॉक्सेज और वो तो बराबर है बिल्कुल, अरेंज करना है बस। ऐसे मान लो छह लोग हैं और छह सीट पे बिठाने हैं, तो कितना आंसर आ जाएगा देखो, इसमें six factorial six factorial six factorial, तो ऐसा करो सिक्स फैक्टोरियल तो ले लो कॉमन, अंदर क्या बच गया eight C six minus two, समझ गए ना टू क्यों, दोनों सेम है। तो एट सी सिक्स की वैल्यू कितनी होती है, एट सी सिक्स हो जाएगा आपका टू फोर जा एट और चार सत्ते अट्ठाईस, ट्वेंटी एट माइनस टू कितना हो गया ट्वेंटी सिक्स, तो twenty six into six factorial आ रहा है, तो कौन सा ऑप्शन आ जाएगा इसका मतलब ऑप्शन नंबर थर्ड आ जाएगा, सही है। चलें आगे, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर्थ में देखो क्या कह रहा है आपसे, the sum of all the numbers of four different digits that can be made by using zero one two and three is. तो पहली बात तो ये समझ आ रही होगी आपको कि आपको जो नंबर्स बनाने हैं, है ना, जो नंबर्स बनाने हैं उनमें डिजिट्स क्या होने चाहिए, डिफरेंट, यानी कि रिपीटेशन is not allowed. दूसरी बात, अपने पास जो डिजिट्स हैं उनमें एक आ रहा है जीरो, तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन जाता है समझने के हिसाब से, तो इसको समझें अच्छे से क्या कहना चाह रहा है ये। पहली बात, आपको कितने डिजिट का नंबर बनाना है, फोर डिजिट का। तो एक बात बताओ मेरे को आप, ये चार डिजिट फिल करनी है इन चार नंबर से, तो क्या मैं यहां पे जीरो रख सकता हूं? नहीं रख सकता, क्योंकि मैंने यहां पे जीरो रख दिया तो मेरे पास जो नंबर आएगा वो क्या आ जाएगा, थ्री डिजिट नंबर आ जाएगा, और मेरे को क्या चाहिए, फोर डिजिट के नंबर्स का सम चाहिए। तो इसका मतलब यहां पे मैं जीरो को फिल नहीं कर सकता। तो इसको भरने के तरीके कितने रह गए अपने, मात्र तीन। अगला बॉक्स, इसको भरने के तरीके कितने अपने पास, एक तो यहां चला गया, लेकिन यहां पर क्या बढ़ गया, एक जीरो बढ़ने बढ़ गया रखने के लिए। तो अगेन इसको भरने के कितने तरीके हैं अपने पास, तीन। कौन कौन से, या तो वन रख सकते हो, या टू रख सकते हो, या फिर आप जीरो रख सकते हो, ठीक है, यदि इसमें आपने थ्री डाला है तो। नेक्स्ट को भरने के कितने तरीके रह गए, दो, और अगले बॉक्स को भरने के तरीके रह गए अपने पास वन। तो अपने पास जो इन टोटल नंबर्स बनेंगे कितने, फोर डिजिट वाले, वो कितने बनेंगे बताओ, टोटल नंबर्स, टोटल नंबर्स बताओ कितने बन रहे हैं, टोटल नंबर्स बन रहे हैं अपने तीन तीन नौ दूनी अठारह, यानी कि एटीन नंबर्स फॉर्म होने वाले हैं, कितने, फोर डिजिट के। अब थोड़ा सा आगे चलो, अच्छे समझ लेना इस क्वेश्चन को, मैं इसलिए आराम समझा रहा हूं जिससे कि आपको समझ में आ जाए, और ये क्वेश्चन कभी भी आगे आता है ऐसा वाला तो उसको आप कर दो, है ना, जिनको नहीं आया है उनके लिए। अब समझो मेरी बात को, अब आपके पास जो टोटल नंबर्स बन गए वो कितने बन गए बोलो, ऐसे ये टोटल नंबर्स बन गए कितने, एटीन। इनमें से क्या हो रहा होगा, फर्स्ट डिजिट पे तीन में से कोई भी एक नंबर डाल सकते थे अपन, कौन कौन से, या तो वन या टू या थ्री, इनमें से कोई एक नंबर डाल सकते थे अपन यहां पर। मान लो मैंने यहां पे वन डाल दिया, तो ये बताओ वन से शुरू होने वाले कितने नंबर्स होंगे अपने पास जिनमें स्टार्टिंग में वन आ रहा होगा, वन जिनमें आ रहा होगा ऐसे नंबर्स कितने होंगे, देखो ध्यान से आप, इसको भरने के तरीके कितने अपने पास तीन, और इसको भरने के तरीके कितने हैं दो, और इसको भरने के तरीके कितने हैं एक, यानी कि टोटल नंबर कितने हो गए छह। यानी कि वन जब यहां पर होगा तो यहाँ पे कितने नंबर आ रहे होंगे टोटल, छह नंबर्स बन सकते हैं ना, यूजिंग डिजिट्स कौन कौन सी, जीरो टू और थ्री, इन तीन डिजिट को यूज करके अपन कितने नंबर्स बना सकते हैं यहाँ पे छह। तो वन कितनी बार आएगा, छह बार। ऐसे ही टू से स्टार्ट होने वाले नंबर कितने होंगे सिक्स, ऐसे ही थ्री से स्टार्ट होने वाले नंबर कितने होंगे सिक्स। तो कुल मिला के आपको कुछ नहीं करना, समझो बात को, टोटल नंबर कितने बने थे एटीन, डिजिट कितनी डाली डाली, डाली जा सकती है यहाँ पर वन टू और थ्री, तीन डिजिट, तो तीन नंबर अपन फर्स्ट प्लेस पे यहाँ पे रख सकते हैं। टोटल नंबर बनने हैं एटीन, तो हर एक के बट में कितने आ गई छह छह छह, तो छह नंबर ऐसे होंगे जिनमें स्टार्टिंग में कितना आ रहा होगा वन, सिक्स नंबर ऐसे होंगे जिनमें स्टार्टिंग में आ रहा होगा टू, सिक्स नंबर ऐसे होंगे जिनमें स्टार्टिंग में आ रहा होगा थ्री। अब मेरी बात सुनो, आपको इन सबका सम करना है तो मेरी बात सुनो, आ जाओ। नंबर्स starts with one. अब मेरे को एक बात समझाओ, बताओ थोड़ी सी आप, वो नंबर जिसमें वन से स्टार्ट होगा, तो देखो ध्यान से आप, आपने ये देखा कि यहां पर मान लो यहां पे आ गया थ्री, यहां आ गया टू, यहां आ गया जीरो, ठीक है, एक अरेंजमेंट ये हो गया। फिर यहाँ पे थ्री, यहाँ जीरो, यहाँ टू, ऐसा भी हो सकता है, या फिर ऐसा हो सकता है यहाँ टू आ गया, यहाँ जीरो और थ्री, और यहाँ टू आया तो यहाँ पे थ्री और यहाँ जीरो, या फिर यहाँ जीरो आया तो यहाँ पे टू थ्री, यहाँ यहाँ जीरो आया तो थ्री टू। ये मैंने आपके सामने पॉसिबल नंबर्स लिख दिए, ठीक है। तो इन सबके स्टार्टिंग में किससे हो रही है, वन से हो रही है। तो अब ये वो छह नंबर हो गए जिनमें स्टार्टिंग किससे हो रही है, वन से। अब मैं जो बताने जा रहा हूँ समझो बात को ध्यान से, है ना, कि मैं आप सबको लिख के नहीं दिखाऊंगा आपको कि टू से शुरू होंगे वो कौन से होंगे, थ्री से जो स्टार्ट होंगे वो कौन से होंगे, ये मैं बताऊंगा नहीं आपको, है ना। तो इसलिए क्या है, आप वन को अच्छे समझ लो। आप क्या करना है आपको, वन से स्टार्ट होने वाले जो नंबर्स हैं उनमें यूनिट प्लेस डिजिट पे जो नंबर आ रहा है, जो इकाई अंक पे आ रहा है, उसका योग कितना है वो ज्ञात करो आप, है ना, उनका सम कितना आ रहा है। तो दो और दो चार, तीन और तीन छह, और जीरो तो जीरो, जीरो ही रहेगा। तो दो और दो दो बार आएगा, तीन दो बार आएगा, तो कितना हो गया सम बताओ, सिक्स हो गया, सॉरी एट हो गया। ऐसे यहाँ पे सम कितना हो जाएगा एट, यहाँ भी सम कितना आ जाएगा एट आ जाएगा। तो कुल मिला के बात कहने की ये है कि इनमें जो सम आएगा वो कितना आएगा, एट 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 आएगा तीनों का। बात आ गई समझ में। अब मेरी बात सुनना ध्यान से, यहाँ पे इनका सम कितना होगा टोटल वन वन उनका, ये सिक्स आ जाएगा, ठीक है ना। यहाँ पे सम कितना आ रहा है एट, यहाँ सम कितना आ रहा है एट, यहाँ सम कितना आ रहा है एट। अब सुनो मेरी बात, ये तो हो गया फर्स्ट नंबर। अब सेकंड बात मैं कहने जा रहा हूं, नंबर्स स्टार्ट्स विद किसके बताओ, टू, टू से स्टार्ट होने वाले बताओ। मैं बस एक कॉलम बनाऊंगा, ठीक है ना, यहाँ पे टू लिख दिया। अब मेरे को बताओ यहाँ पे दो बार क्या आएगा जीरो, दो बार क्या आएगा थ्री, दो बार क्या आएगा टू, है ना। इस यहाँ इस, इस वाले फर्स्ट कॉलम में क्या आएगा, दो बार जीरो, दो बार थ्री, दो बार टू, दो बार वन सॉरी। तो यहाँ पे one, one comma three comma zero ये आएंगे। तो दो बार वन आएगा तो सम कितना आ जाएगा बताओ टू, और तीन दो बार आएगा तो कितना हो गया छह, छह और दो कितना हो गया आठ। तो इस वाले कॉलम का जो सम आएगा वो कितना आएगा एट आएगा। इसमें कितना आ रहा था तीन और तीन छह, दो और दो चार, दस आएगा इसमें सम। कितना सम हो रहा है ये दस हो रहा है ना, सेम नहीं हो सकता था ना, वही मैं सोच रहा सेम कैसे हो गया। तो यहाँ पे दस आएगा, इनका सम भी इसका मतलब कितना होगा दस दस होगा, ठीक है ना। मैं मिटा दूं इसको, ठीक है, आ जाओ। इन सबका सम कितना हो रहा है दस, इनका भी दस, इनका भी दस, ठीक है ना, ये सम आ रहा है छह, ठीक है। आ जाओ यहाँ पर, तो इन सबका सम कितना आएगा एट आएगा, दो बार वन, दो बार थ्री और दो बार जीरो। यहाँ पे भी कितना आएगा एट आएगा सम, यहाँ भी सम एट आएगा, और यहाँ पे दो छह बार आएगा तो कितना सम हो गया बारह, ठीक है। अब थर्ड नंबर पे आ जाओ, starts with three, number start with three, बोलो कितना हो जाएगा यहाँ पर थ्री वाले दो बार क्या आएगा बताओ, यहाँ पे नंबर्स क्या क्या आएंगे अब, जीरो वन और टू, तो दो बार टू आएगा और दो बार वन आएगा, तो कितना सम हो गया बोलो, सिक्स आ गया। यहां भी सिक्स आ जाएगा सम, यहां भी सिक्स आ जाएगा। लास्ट वाले में तीन जब छह बार आएगा तो कितना हो गया सम, एटीन। कितना हो गया, एटीन। चलो अब सबका सम कर लेते हैं। छह तो नंबर ये बन गए, छह नंबर ये, छह नंबर ये, इन सबका सम कितना हो जाएगा, यूनिट प्लेस पे कितना आ रहा है यहाँ पे दस आ रहा है, यहाँ आठ और यहाँ छह, तो आठ और छह चौदह, चौदह और दस कितना हो गया चौबीस, तो यूनिट प्लेस डिजिट आ गया चार। चौबीस के बाद हाथ से लगी दो, तो दो कैरी होगा तो कितना बचेगा, दो और आठ दस, दस और छह सोलह, सोलह और दस कितना हो गया बताओ छब्बीस, फिर दो कैरी होगा, फिर दो और आठ दस, दस और छह सोलह, सोलह और दस छब्बीस, फिर दो कैरी होगा। अब इस बार कितना हो जाएगा बताओ, बारह और दो, बारह और दो कितना हो गया अपना चौदह, चौदह और अठारह कितना हो गया बत्तीस, बत्तीस और छह कितना हो गया अड़तीस। तो इसका मतलब सम आएगा वो कितना आएगा अड़तीस आए, अड़तीस हजार छह सौ चौसठ आएगा। आ रही बात समझ में? तो ये बड़ा ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था, इसको आप अच्छे से ध्यान रखें, ठीक है। चलो इसको नोट कर लो फटाफट से। देखो नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फाइव में देखो क्या कह रहा है, the number of even divisor of the number n equal to sixty three hundred. तो देखो इसके अपने को इवन डिवाइजर निकालने हैं, तो सबसे पहले तो क्या कर लो इसका फैक्टराइजेशन। सिक्सटी थ्री हंड्रेड के प्राइम फैक्टराइजेशन क्या हो जाएगा बताओ, दो पंजे दस और क्या बच गया सौ करना है इसको, तो स्क्वायर कर दो और नाइन को लिख दो थ्री का स्क्वायर और सेवन वन जा सेवन, ठीक है। ये आ गए इसके प्राइम फैक्टर्स। अब इसका क्या मीनिंग हुआ, इसका मीनिंग ये हुआ टू दो बार आएगा, फाइव दो बार आएगा, थ्री दो बार आ रहा है और सेवन एक बार आ रहा है। अच्छा, आपसे बात कर रहा है कि नंबर ऑफ इवन डिवाइजर कितने होंगे, तो पहले एक बात सुन लो छोटी सी, क्या कि आपको कभी भी नंबर ऑफ डिवाइजर निकालने हैं तो तरीका क्या होता है उसका, तरीका ये होता है सिंपल सा, यदि टू की पावर अल्फा है, थ्री की पावर बीटा और फाइव की पावर मान लो क्या आ रहा है गामा, और ये नंबर है एन, तो इसके टोटल नंबर ऑफ डिवाइजर्स क्या होते हैं, alpha plus one into beta plus one into gamma plus one. ये आपने पढ़ा होगा, ठीक है ना। इसको थोड़ा सा मैं समझा देता हूं कैसे आया कैसे नहीं आया। आपने क्या देखा, यहाँ पे टू की पावर टू आ रही है, इसका मतलब टू के क्या क्या अपने पास फॉर्मेट्स हैं, टू की पावर जीरो, टू की पावर वन, टू की पावर टू। थ्री के लिए क्या क्या है, थ्री की पावर जीरो, थ्री की पावर वन और थ्री की पावर टू। फाइव के लिए क्या क्या है, फाइव की पावर जीरो, फाइव की पावर वन और फाइव की पावर टू। सेवन के लिए क्या क्या है, सेवन की पावर जीरो और सेवन की पावर टू।
ठीक है ना। तो नंबर ऑफ डिवाइजर्स का मतलब क्या होता है कि अपने को क्या करना है, इसमें से कम से कम जीरो या तो जीरो ऑब्जेक्ट या कम से कम एक चुनने का तरीके कितने होंगे वो अपने को निकालने हैं, नंबर ऑफ डिवाइजर का मतलब। तो इसका मतलब क्या हो गया, टू को मैं कितने तरीके से चुन सकता हूं, एक, दो और ये तीन। फाइव को एक, दो, तीन, थ्री को एक, दो, तीन और सात को दो। तो इन तरीके से अपन इसमें से चुन सकते हैं। तो इसीलिए क्या हो रहा है, जो पावर है उसमें क्या है, प्लस वन, थ्री की पावर में प्लस वन और फाइव की पावर में प्लस वन करा आपने, ठीक है। लेकिन इस क्वेश्चन में आपसे कह रहा है कि नंबर ऑफ इवन डिवाइजर, इसका मतलब क्या हो गया कि उसमें कम से कम एक टू तो होना चाहिए, वो जो डिवाइजर है वो टू का मल्टीपल होना चाहिए। इसका मतलब मैं टू की पावर जीरो को सिलेक्ट नहीं कर सकता। तो इसका मतलब टू को सिलेक्ट करने के तरीके कितने हो गए अपने पास, दो, चलो दो लिख देते हैं। तीन को सिलेक्ट करने के तरीके कितने हो गए, तीन इंटू थ्री आ गया। फाइव को सिलेक्ट करने के तरीके कितने हो गए अपने पास, तीन, थ्री आ गया। सेवन को सिलेक्ट करने के तरीके कितने हो गए अपने पास, दो, दो आ गया। तो आंसर कितना हो गया अपना, तीन तीन नौ, नौ दूनी अठारह और दूनी छत्तीस। तो टोटल नंबर ऑफ वेज कितने हो गए अपने पास, थर्टी सिक्स हो गए, यानी total number of even divisor कितने होंगे, छत्तीस होंगे। समभाजकों की संख्या कितनी होगी, छत्तीस। क्यों? क्योंकि उसमें कम से कम एक दो आना चाहिए। इसका मतलब क्या हो गया कि इनमें से कोई एक तो कम से कम लेना पड़ेगा अपने को, टू की पावर जीरो अपने को नहीं लेना है, ठीक है। चलो आगे चलें। तो यहां से आया है कंसेप्ट है ना, पावर में प्लस वन वाला। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर कौन सा करें, six. The number of triangle that can be formed with the ten points as vertices, n of them being collinear is one hundred ten, then n is. आपको दस बिंदु दे रखे हैं किसी भी समतल पे, है ना, और उसमें वो कह रहा है कि n बिंदु क्या है उसमें से संरेखीय हैं, और इन टेन पॉइंट्स से अपन ने क्या करा, ट्रायंगल बनाए इनको, क्या मान के, वर्टेक्स मान के। तो पूछ रहे हैं n की वैल्यू क्या रही होगी। तो एक बार बताओ, टोटल पॉइंट्स कितने हैं, टेन। दस में से आप कितने पॉइंट चुनोगे कि एक ट्रायंगल बन जाए? ट्रायंगल के कितने वर्टेक्स होते हैं, तीन, है ना। तो सम ऑफ सॉरी कितने तरीके से चुन सकते हो आप, तीन। तो दस में से कोई भी तीन पॉइंट आपने चूज कर लिए, लेकिन क्या हुआ, जो तीन पॉइंट्स आपने चुने वो क्या हो गए, कोलिनियर, यानी कि संरेखीय है। तो क्या उनसे ट्रायंगल बनेगा? नहीं बनेगा। यदि तीन पॉइंट्स एक ही लाइन में आ रहे हैं तो इनसे कभी ट्रायंगल बन सकता है? नहीं बन सकता। उनका एरिया क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। उन तीन पॉइंट्स को मिलाने वाली लाइन एक स्ट्रेट लाइन बन जाएगी और वो तीनों मतलब संरेखीय है। तो, तो उसका मतलब क्या हो गया, इसमें जो एन क्या है, कोलिनियर पॉइंट्स, उनको मैंने हटा दिया इसमें से। उन तीनों पॉइंट्स को यदि हमने उन एन में से कोई भी तीन पॉइंट्स लिए होंगे तो उनसे कोई भी ट्रायंगल नहीं बना होगा, तो उसको मैंने हटा दिया इसमें से। और कितने ट्रायंगल बनने हैं ऐसे टोटल, एक सौ दस। इसको आप सॉल्व कर लो, आपका आंसर आ गया। टेन सी थ्री की वैल्यू कितनी होगी बताओ, सॉल्व करें, टेन फैक्टोरियल अपॉन में कितना आ जाएगा, three factorial into seven factorial minus N C three equal to एक सौ दस। इसको सॉल्व कर लो, सात फैक्टोरियल तो कट गया, कितना बच गया, छह, तीन तिया नौ और दो चौक आठ, चार तिया बारह, एक सौ बीस, एक सौ बीस आ गया, माइनस एक सौ दस को यहाँ ले आओ, equal to N C three.
ठीक है, तो कितना बच गया, दस बच गया, तो इसकी वैल्यू आ रही है टेन। तो आपको ये याद होना चाहिए, अब एन सी थ्री की वैल्यू टेन आ रही है तो एन की वैल्यू कितनी हो जाएगी, पांच। समझ में आ गई बात, यहाँ से एन की वैल्यू कितनी आ गई, सीधे पांच। ये आपको आना चाहिए, इतना आपको होनी चाहिए प्रैक्टिस है ना कि एन की वैल्यू कितनी आ जाएगी, पांच आ जाएगी। और जिनको नहीं है प्रैक्टिस वो तो कर लेना, मेहनत मेहनत थोड़ी करनी है आपको, है ना, दिमाग लगाना है। क्या हो जाएगा, n into n minus one upon two, कर लेना इसको सॉल्व आ जाएगा n square minus n minus बीस। तो एन की वैल्यू एक आ जाएगी पांच और दूसरी आ जाएगी माइनस चार, तो माइनस चार लेंगे नहीं, क्या लेंगे, पांच। चलें, चलो सिंपल क्वेश्चन था ये वाला। Question number six, the number of integral solution of x plus y plus z बराबर जीरो विद ये कंडीशन। अपने कह रहा है नंबर ऑफ इंटीग्रल सॉल्यूशन निकालने हैं एक्स वाई जेड के, तो निकाल देते हैं ना। तो ये तो आपने पढ़ाई है, x plus y plus z बराबर जीरो। तो सबसे पहले एक बात बताओ, इसका मतलब क्या हो गया, x प्लस फाइव क्या होना चाहिए, greater than equal to zero, y plus five क्या होना चाहिए, greater than equal to zero, z plus five क्या होना चाहिए, greater than equal to zero. ठीक है, तो मैंने क्या किया, इसको मान लिया टी वन, इसको मान लिया टी टू और इसको मान लिया टी थ्री। ठीक है, तो ये बताओ मेरे को आप, यदि x प्लस फाइव को आपने टी वन माना तो x की वैल्यू कितनी आ गई, t माइनस फाइव आ गई। तो टी वन माइनस फाइव किसकी जगह रख दूं मैं, x की जगह। टी टू माइनस फाइव क्या रख दूं, y की जगह, और टी थ्री माइनस फाइव किसकी जगह रख दें, z की जगह। तो कितना आ जाएगा बोलो, T one plus T two plus T three कितना आ गया, माइनस पंद्रह आ जाएगा बराबर जीरो। सही है, तो T one plus T two plus T three बराबर कितना आ गया बोलो, पंद्रह आ गया। कुछ नहीं किया, रिप्लेस कर दिया x को t माइनस फाइव से, तो ये आगे तीनों तीनों। अब इसका क्या मीनिंग हुआ, इसका मीनिंग ये हुआ पंद्रह आइडेंटिकल चीजों को अपने को तीन लोगों में बांटना है, कुल कितने तरीके होंगे, याद आ गया वो दिन, n कंबलों को r लोगों में बांटना है तो कितना तरीका होता है, n plus r minus one C r minus one, तो कितना आंसर आ जाएगा बताओ, अठारह, सत्रह बचेगा, नीचे कितना आ गया टू, तो सत्रह सी टू का मतलब कितना हो गया, सत्रह गुणा, सॉल्व कर लेना ये तो है ना, सत्रह अट्ठे कितना, एक सौ छत्तीस हो गया, वन थर्टी सिक्स आ जाएगा आंसर। सही है, कौन सा है, ऑप्शन नंबर टू। कर लोगे आराम से, चलें आगे, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है ना, अच्छे से करें इनको क्वेश्चंस को आप। हाँ भाई देखो नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर एट क्या कह रहा है, element n is selected from the set this one and the number two की पावर n प्लस थ्री की पावर n प्लस फाइव की पावर n is formed. कुल मिला के ऐसा है कि एक समुच्चय दे रखा है अपने को, एक सेट दे रखा है जिसमें नेचुरल नंबर्स हैं एक से लेके सौ तक, और अपने को उसमें से एक एलिमेंट ऐसा चुनना है जिसका जिसमें जिसकी वजह से टू की पावर एन प्लस थ्री की पावर एन प्लस फाइव की पावर एन का सम जो है वो क्या हो, डिविजिबल हो किससे, फोर से। तो बताओ तो बताओ अपन एन को कितने नंबर तरीके से सेलेक्ट कर सकते हैं। तो करें शुरू। सबसे पहले क्वेश्चन तो समझ आ गया आपको, तो मेरी बात सुनो अब।
तो मान लो एन आपने वन सेलेक्ट किया, एन की वैल्यू आपने वन सेलेक्ट करी, तो टू की पावर वन प्लस थ्री की पावर वन प्लस फाइव की पावर वन, कितना आ गया ये, दस आ गया। तो ये तो डिविजिबल नहीं है, तो ऐसे तो कब तक करते देखेंगे, है ना, पॉसिबल नहीं है। तो सुनो मेरी बात, अब आपने क्या किया, थ्री की पावर एन को देखो और फाइव की पावर एन, तो याद होगा आपको बाइनोमियल थ्योरम में अपन क्या करते थे, जब डिविजिबिलिटी टेस्ट कर रहे थे, करते थे तो उसी नंबर के फॉर्मेट में उसे लिख के एक्सपेंड कर देते थे अपन बाइनोमियल थ्योरम को। तो अब आपको क्या करना है, थ्री की पावर एन को लिख देना आप फोर माइनस वन की पावर एन, और इसको लिख देना फोर प्लस वन की पावर एन, लिख सकते हो आराम से। अब आगे सुनो, जब इसको आप एक्सपेंड करोगे तो फर्स्ट टर्म तो क्या आएगा एन सी जीरो और फोर की पावर एन, और ऐसे चलते चलते लास्ट में क्या आ जाएगा एन सी एन माइनस वन की पावर एन, जिसमें फोर नहीं आ रहा होगा, फोर की पावर क्या आएगी जीरो। इससे पहले वाले टर्म की बात करूं मैं आपसे तो वो आ जाएगा N C N minus one और फोर की पावर वन और माइनस वन की पावर कुछ भी रही हो, एन माइनस वन रहेगी, ठीक है ना। इसके बाद जब इसको एक्सपेंड करोगे आप तो क्या आएगा एन सी जीरो फोर की power n plus four C one four की पावर एन माइनस वन, और लास्ट में क्या आ जाएगा फोर सी एन, सॉरी ये फोर नहीं एन है, ये क्या है एन है ना, एन सी वन, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा N C N plus one की पावर एन, सही है। ये सारे टर्म्स पॉजिटिव होंगे। तो अब आप ध्यान से देखो, फर्स्ट से लेके सेकंड लास्ट टर्म तक फोर आ रहा है, तो इन सब में से तो फोर कॉमन आ गया, सेम विद this, इन सब में से फोर कॉमन आ जाएगा, ठीक है ना। लेकिन लास्ट के जो दो टर्म्स हैं उनका वैल्यू कितना है, इसकी वैल्यू है माइनस वन की पावर एन और इसकी वैल्यू है वन की पावर एन, यानी कि ये वैल्यू तो है वन और वो वैल्यू या तो प्लस वन होनी चाहिए या फिर माइनस वन होगी। तो इनका जो सम है वो फोर से डिवाइड करना, डिविजिबल करना है अपने को। तो ये बताओ इनमें से फोर कॉमन आ गया, आगे जो लिखा हुआ है टू की पावर एन, तो टू की पावर एन तो क्या है खुद ही डिविजिबल होगा फोर से, यदि एन की वैल्यू क्या है ग्रेटर देन वन है तो। बात आ गई समझ में। तो एन की वैल्यू यदि वन से बड़ी ले लूं तो टू की power n will be divisible by four. यहां पर ये सारा का सारा फोर से डिविजिबल हो रहा है, दिक्कत है बस इसकी। तो इसको आपने क्या किया, एन यदि सोचो आप, एन यदि एक ऑड नंबर होगा, n belongs to odd number, तब तो क्या होगा ये आपस में कैंसिल आउट हो जाएंगे दोनों, तो इनका सम तो क्या हो गया जीरो, तो बचा हुआ जो नंबर है वो क्या हो गया डिविजिबल बाई फोर होगा नहीं होगा, बिल्कुल होगा। लेकिन इवन कर दिया आपने एन, तो ये भी प्लस वन हो जाएगा, ये भी प्लस वन हो जाएगा, तो वन और वन कितना हो गया टू, और यहां पर इवन होगा तो टू की पावर एन इवन होगा तो क्या हो जाएगा ये फोर का मल्टीपल होगा, तो फोर प्लस टू कितना हो गया सिक्स, तो कुल मिला के वो नंबर फिर फोर से डिविजिबल नहीं रहेगा। तो एन क्या होना चाहिए ऑड होना चाहिए और ग्रेटर देन होना चाहिए किससे वन से। तो मेरे को बताओ जरा ऑड नंबर्स कितने हैं जो वन से बड़े हैं इसमें, फोर्टी नाइन होंगे नहीं होंगे, सही है ना। एक से लेके सौ तक में पचास इवन नंबर होते हैं, पचास ऑड नंबर्स होते हैं, जिनमें पचास उनचास क्या होंगे आपके वो ऑड नेचुरल नंबर्स होंगे जो क्या होंगे जिसकी वजह से क्या होगा फोर से डिविजिबल होगा नंबर, ठीक है। तो एन की वैल्यू कितनी आएगी यहाँ पर उनचास तरीके होंगे ना, forty nine ways to select n। चलें आगे, चलो काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है डिविजिबिलिटी का, ठीक है। चलो नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन पर।
Eight IIT students and two medical students sit in a row, ठीक है। The number of ways in which exactly four IIT students sit between two medical students. दो मेडिकल के बच्चे हैं और आठ आईआईटी के स्टूडेंट्स हैं, ठीक है ना, और उनको बिठाना है किसमें, मेडिकल स्टूडेंट्स के बीच में। तो मान लो दो मेडिकल स्टूडेंट्स हो गए और इनके बीच में अपने को चार आईआईटी के स्टूडेंट्स बिठाने हैं। अब आईआईटी के स्टूडेंट्स हैं तो अलग अलग होंगे, ऐसा नहीं है सारे सेम आइडेंटिकल हो गए स्टूडेंट्स है ना, अलग अलग होंगे, डिफरेंट होंगे। अच्छा तो देखो मेरी बात सुनो, पहले तो चार आईआईटी के स्टूडेंट सेलेक्ट करने पड़ेंगे जो इसमें बिठाने हैं बीच में। तो आपने क्या किया, आठ आईआईटी के स्टूडेंट्स में से चार सेलेक्ट कर लिए, अब इनको बिठा दिया। अब बच्चों को जब बिठाओगे आप तो अरेंज भी कर सकते हो इनको, तो इनको मैंने अरेंज कर दिया कितने, फोर फैक्टोरियल, इनका काम हो गया इन टू। अब जो मेडिकल के स्टूडेंट्स बैठे हैं, एम वन यहां बैठे, एम टू यहां बैठे, ये एक अरेंजमेंट हो गया। एम वन यहां बैठे और एम टू यहां बैठे, ये दूसरा अरेंजमेंट हो गया, तो इन टू कर दिया मैंने टू। और आगे चलें, अब बचे हुए जो चार स्टूडेंट्स हैं वो रह गए आठ में से, आठ में से चार बच गए, अब उनको और बिठाना है। तो अब आप सोचो I five, I six, I seven और आई एट, यहां पर आप गलती कर दोगे, इनटू कर दोगे आप, फोर फैक्टोरियल गलत हो जाएगा, ठीक है ना। सुनो मेरी बात ध्यान से, एक तो आपने ये अरेंजमेंट कर दिया, ये एक बॉक्स बन गया, ये एक बॉक्स बन गया, अब ये एक बॉक्स हो गया प्लस चार ये लोग हैं, तो चार ये ऑब्जेक्ट, एक ये बड़ा वाला ऑब्जेक्ट, टोटल तरीके कितने हो गए अरेंज करने के, फाइव फैक्टोरियल, क्योंकि ये बॉक्स भी तो कहीं भी आ सकता है, रहेंगे तो पूरे साथ में ही ना। आगे बात समझे, तो कितना आंसर आएगा अपना बोलो, कर लोगे इसको सॉल्व आराम से। ये तो क्या बन गया आपका बोलो, ये तो बन गया एट पी फोर इंटू क्या हो गया फाइव फैक्टोरियल इंटू कितना हो गया टू फैक्टोरियल या टू कह दो। तो कौन सा ऑप्शन आएगा बताओ, eight P four into five factorial into two factorial, ठीक है। चलो question number ten, number of ways in which 18 1 rupee identical coins can be distributed among four persons such that nobody receive less than rupees three। चार लोगों में अठारह रुपए बांटने हैं, एक एक के सिक्के हैं अठारह, तो उनको अपन कितनी तरीके से बांट सकते हैं कि किसी को भी तीन से कम रुपए नहीं मिले। तो कम से कम कितने रुपए देने हैं आपको, तीन रुपए देने हैं। तो आइडेंटिकल चीजों को तीन चार लोगों में बांटना है या आठ लोगों में बांटना है, कितने, क्या तरीका, तरीका होता है अपना, याद आ गया। मान लो जो चार लोग हैं वो हैं X one, X two, X three और एक्स फोर, इन चार लोगों में कितने कॉइन बांटने हैं मेरे को, अठारह। तो क्या हो गया X one plus X two plus X three plus X four, इनका इस तरीके से सम करना है कि क्या आ जाए, एटीन आ जाए। लेकिन कंडीशन क्या दे रखी है कि ये एक्स वन क्या होना चाहिए, ग्रेटर देन इक्वल टू थ्री, ये भी ग्रेटर देन इक्वल टू थ्री, ये भी ग्रेटर देन इक्वल टू थ्री और ये भी ग्रेटर देन इक्वल टू थ्री। तो वही अभी करा था क्वेश्चन एक थोड़ी देर पहले, क्या करो आप बताओ, एक्स माइनस थ्री को क्या मान लो टी वन, तो एक्स की जगह क्या रिप्लेस हो जाएगा T one plus three, Y की जगह क्या रिप्लेस हो जाएगा T two plus three, Z की जगह क्या रिप्लेस हो जाएगा बताओ। अच्छा ये क्या मैंने माना है एक्स टू, एक्स टू और ये एक्स वन माना है मैंने, है ना। तो ये क्या हो जाएगा बोलो एक्स थ्री, तो एक्स थ्री क्या हो जाएगा बोलो टी थ्री प्लस थ्री, और एक्स फोर क्या हो जाएगा बोलो टी फोर प्लस थ्री।
ये बात आ गई समझने? तो इनको रिप्लेसमेंट कर दो आप इसमें, बस कुछ नहीं करना, हो गया क्वेश्चन खत्म। बोलो क्या करना है, T one plus T two plus T three plus T four, बताओ क्या करने वाला हूं इसके बाद में, थ्री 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 कितना हो गया टोटल, ट्वेल्व, तो इक्वल टू क्या हो जाएगा एटीन माइनस ट्वेल्व, सही है। तो कितना बच गया ये सिक्स, तो यानी कि छह चीजों को चार लोगों में बांटना है, कम से कम जीरो मिल सकती है एक को। तो क्या तरीका हो गया बोलो, n plus R minus one C R minus one, कितना आंसर आ जाएगा बताओ, छह और चार दस, दस में से एक गया तो नौ, नाइन सी थ्री, तो आंसर क्या आएगा नाइन सी थ्री। तो कौन सा ऑप्शन सही है, ऑप्शन नंबर फोर। चलें आगे, चलो। N different toys have to be distributed among n children. Total number of ways in which these toys can be distributed so that exactly one child gets no toy. ठीक है, n बच्चे हैं, n toys हैं, इस प्रकार से बांटने हैं सब में कि ठीक एक बच्चे को कोई भी टॉय ना मिले, कोई भी खिलौना ना मिले। तो देखो सबसे पहली बात तो क्या हो गई, अपने पास टोटल नंबर ऑफ टॉयज कितने हैं n, इसको डिस्ट्रीब्यूट करना है कितने बच्चों में, n बच्चों में, ठीक है। और सबको बताओ एक ही एक टॉय मिलेगा यदि हिसाब से चलूंगा तो मैं, बोलो गलत तो नहीं कह रहा, सबको मैं यदि एक एक बांट दूं तो एन टॉय मेरे बढ़ जाएंगे सब में एक एक बांटेंगे तो। लेकिन उसने क्या कह दिया कि इस तरीके से बांटने की exactly one child get no toy, मतलब ठीक एक बच्चा ऐसा होना चाहिए जिसको कोई भी खिलौना ना मिले। तो मैंने किसी एक को कर दिया जीरो, सही है, किसी एक को मैंने जीरो कर दिया तो जो खिलौना बच गया अब एक, वो किसी ना किसी एक में तो जाएगा। तो मैंने मान लिया वो इसको जा रहा है पहले वाले को, ठीक है, इसके खिलौने कर दिए मैंने दो। तो अब मेरे को बताओ इसके अलावा कोई और तो ग्रुप फॉर्म हो नहीं सकता, इसके अलावा कोई और अरेंजमेंट नहीं है। किसी भी एक बच्चे को दो खिलौने मिल जाएं, बाकी सबको एक एक मिल जाए और किसी एक को जीरो मिले, ये तरीका हो गया। अब इसको अपने को अरेंज करना है इन सब बच्चों में, तो क्या हो गया तरीका बताओ, याद है group formation, n factorial upon total कितने खिलौने हैं एन, एन को बांटा है इस ग्रुप में, इतने ग्रुप बनाए तो टू फैक्टोरियल, एक ही बच्चा होगा जिसको दो मिलेंगे, बाकी सबको एक एक मिल रहा है तो वन फैक्टोरियल कितनी बार आएगा बताओ, एक तो जीरो मिल रहा है, एक को दो मिल रहे हैं, तो बाकी सबको कितने मिल गए एक एक एक, तो कितने हो गए ये लोग एन माइनस टू हो गए। अब चलो वन फैक्टोरियल कितनी बार आ रहा है बताओ, एन माइनस टू बार, तो एन माइनस टू फैक्टोरियल से डिवाइड करना पड़ेगा, इनटू इन सबको आपस में अरेंज कर दिया मैंने तो इनटू एन फैक्टोरियल आ गया समझे। तो इसको सॉल्व कर लेते हैं अब, तो ऊपर कितना आ गया n factorial into n factorial और नीचे वन की पावर कुछ भी हो वन ही रहेगा, तो क्या बच गया नीचे टू फैक्टोरियल और एन माइनस टू फैक्टोरियल। अब याद करो ये क्या बन गया एन फैक्टोरियल अपॉन में n minus two into two factorial क्या बन गया एन सी टू, तो ये आंसर आ गया अपना n factorial into n C two, सही है। तो इसका आंसर कौन सा होगा, ऑप्शन नंबर ये सेकंड ऑप्शन आ रहा है, n factorial into n C two, सही है। चलें आगे, चलो काफी अच्छा क्वेश्चन है, छोटा सा प्यारा सा।
Consider the letter of the word mathematics, then possible number of words in which no two vowel are together. कोई भी दो वोवेल एक साथ नहीं होने चाहिए। तो याद आ गया, जब भी कहेगा ना कोई भी तो दो चीजें एक साथ ना हो, जब भी किसी क्वेश्चन में आए कोई भी दो चीजें एक साथ नहीं होनी चाहिए, तो आप क्या करोगे, उनको गैप मेथड में डाल, गैप मेथड यूज कर लो। उसमें क्या कर लो, gap method use. Gap method में क्या होता है, जो साथ रह सकते हैं उन सबको पहले अरेंज कर दो, फिर ये चेक करो कितने गैप क्रिएट हो गए, उन गैप्स में क्या करोगे आप, जिनको साथ नहीं होना उनको डाल दोगे। तो उससे क्या होता है, अपने पास वो नंबर ऑफ वे आ जाते हैं, वो तरीके आ जाते हैं जिनमें वो दोनों कोई भी दो साथ ना हो। ठीक है, चलो इसमें वैसे दो चीजें आती हैं, चलो बाद में डिस्कस करेंगे अपन, पहले अपन बात करते हैं इसकी। तो मैथमेटिक्स में मेरे को बताओ वॉवेल कितने आ रहे हैं, स्वर कितने आ रहे हैं, इसका मतलब स्वर आ रहे हैं आपके, ए आ रहा है दो बार, ई आ रहा है एक बार, आई आ रहा है एक बार, चलो चार तो ये हो गए। और कॉन्सोनेंट कितने आ रहे हैं, कॉन्सोनेंट कितने आ रहे हैं, कॉन्सोनेंट मतलब जो वॉवेल नहीं है ना, तो कितना हो जाएगा, एम कितनी बार आ रहा है बताओ, दो बार, टी कितनी बार आ रहा है दो बार, एच कितनी बार आ रहा है एक बार, सी एक बार और एस भी एक बार। देखो हो गए क्या, तीन और दो पांच और दो सात, सात और चार ग्यारह, ग्यारह का ही होता है मैथमेटिक्स, याद रखो ये तो है ना, मैथमेटिक्स के स्टूडेंट्स हो आप। तो मेरी बात सुनो अब, अब आपको वॉवेल एक साथ नहीं चाहिए तो क्या करोगे बताओ, पहले मैं इन सब कॉन्सोनेंट को अरेंज कर दूं, व्यंजन को, कैसे, दो और दो चार, पांच छह सात, तो कितने तरीके से अरेंज कर सकते हैं, सेवन फैक्टोरियल इंटू, इंटू से पहले बात सुनो, सातों को अरेंज कर दिया जिसमें दो एम एक जैसे हैं, दो टी एक जैसे हैं, तो डिवाइड करना पड़ेगा किससे, two factorial into two factorial. बात आ गई समझ में? जो साथ रह सकते हैं पहले उनको आप अरेंज कर दें, उसके बाद जिनको साथ नहीं रहना है उनको डाल दें इनके गैप्स में। तो बताओ सात लोग यदि बैठे हुए हैं तो गैप्स कितने आए होंगे, यदि एक है ना आपने डाल दिया M M T T H C S, ये डाल दिया आपने है ना, तो कितने हो गए ये, तीन और तीन छह और एक सात, गैप कितने आ गए, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ। हमेशा एक गैप ज्यादा होगा है ना, सीधी बात है ना, पंक्ति में आप बैठा रहे हो तो, रो में बैठा रहे हो तो, है ना। तो अब ये कितने हो गए, आठ, आठ गैप आ गए। तो उन आठ गैप में से मैंने क्या कर लिए, इन चार बच्चों के लिए, चार बच्चे बोले तो चार लेटर्स के लिए चार प्लेस सेलेक्ट कर लिए, इन चारों में इसको डाल दिया into four factorial divide by दो ए सेम है तो उनको अपन अरेंज नहीं कर सकते तो डिवाइड बाय टू फैक्टोरियल। तो आंसर कितना आ गया बताओ, seven factorial upon two factorial into two factorial into क्या हो जाएगा, eight C four into four factorial क्या बन जाएगा बताओ, एट पी फोर बन जाएगा इंटू में वन अपॉन टू फैक्टोरियल। क्या आंसर आ जाएगा बताओ, सोचो।
अच्छा पी में चेंज नहीं किया है, सी में ही है सारे, तो देखो कौन सा सही है फिर। सेवन अपॉन दो बार टू आ रहा है नीचे इसमें, ये आ रहा eight C four into four factorial सही है, है ना। तो option number third is correct. चलें आगे, काफी है ना छोटी सी बात है। तो मैं ये बात बता रहा था आपको कि एक तो इसमें लिखा आता है कई बार लैंग्वेज में all vowels are not together, एक आता है नो वोवेल is together, है ना, नो वोवेल्स आर टुगेदर, कोई भी दो वोवेल एक साथ ना हो, ये एक बात हो गई। सारे वोवेल एक साथ ना हो, ये दूसरी बात हो गई, है ना। तो कंफ्यूजन हो जाता है कई बार, तो उसको आप दूर रखें कंफ्यूजन को, है ना। तो सारे एक साथ नहीं हो तो फिर हम क्या करते हैं, टोटल माइनस जब सारे एक साथ हैं ना, तो उसमें अपन वो वाला कंसेप्ट लगाते हैं। चलो क्वेश्चन नंबर थर्टीन, अपने को गिवन है तीन इक्वेशंस और यहां से अपने को आर की वैल्यू निकालनी है। तो याद करो वो दिन, NCR upon NCR plus one क्या हो जाता है ये, पहले तो समझा दूं मैं, उसके बाद वहां पर आऊंगा मैं, ठीक है ना। एनसीआर क्या हो जाता है, देखो एनसीआर में क्या होता है, ऊपर एन फैक्टोरियल, इसमें भी ऊपर एन फैक्टोरियल, तो कट जाएगा आपस में। नीचे यहाँ पे क्या आएगा, n minus r, n minus r factorial, और यहाँ पे आ जाएगा n minus r minus one factorial, समझ गए ना। यहाँ तो आएगा एन फैक्टोरियल अपॉन में n minus r factorial into r factorial, और नीचे जाएगा एन फैक्टोरियल अपॉन में n minus r minus one factorial into r plus one factorial, सही है। तो देखो ये आर फैक्टोरियल से ये कटेगा तो आर प्लस वन बचेगा, इससे ये कटेगा तो यहाँ पे एन माइनस आर बचेगा, और ये तो पूरा कट जाएगा, तो ये नीचे वाला चला जाएगा ऊपर और ये आ जाएगा नीचे, तो कुल मिला के आंसर आएगा r plus one upon n minus r, ठीक है ना। ये आप ध्यान रखें थोड़ा सा। अब इसी के बेस पे मैं आपको सीधे उस पर ले चल रहा हूं, ठीक है ना, वहां जाओ। N C R minus one upon में एन सी आर बराबर कितना है, thirty six upon eighty four. अब देखो यहाँ पे क्या है, एन सी आर, ये आर बड़ा है तो आर तो चला जाएगा ऊपर, और नीचे क्या बचेगा, n minus r plus one, n minus r plus one. अब ये चीज तुम्हें आती है तो ये चीज तुम्हें आती है, नहीं तो नहीं आती, क्या करें बताओ, समझो अच्छे से, है ना। तो बारह तीन छत्तीस और बारह सत्ते चौरासी, थ्री अपॉन सेवन आ गया, ये इक्वेशन नंबर बन गई अपनी वन। समझ लो छोटा बड़ा मैंने क्या करा है, इसको सिंप्लीफाई किया है बस, है ना, यही सिंप्लीफाई करके ये आ जाएगा। आप आराम से कैंसिल आउट करके भी कर सकते हो, है ना, याद नहीं किया है आपने तो। चलो इसको मिटा दूं मैं। चलो नेक्स्ट, this upon this कर लो अब, एन सी आर अपॉन में N C R plus one, बोलो यहाँ पे क्या आ जाएगा एट्टी फोर और नीचे कितना आ गया वन ट्वेंटी सिक्स। अब देखो यहाँ पे आर है, यहाँ आर प्लस वन है, तो आर प्लस वन ऊपर चला जाएगा, यहाँ पे n minus r minus one आएगा और यहाँ पे एन माइनस आर आएगा, तो एन माइनस आर बड़ा बड़ा होता है एन माइनस आर, है ना। तो यहाँ पे कैंसिल आउट होने के बाद क्या बचेगा देखना, छह कम छह, छह चौक चौबीस, छह दूनी बारह, छह कम छह इक्कीस, और कट रहा है क्या, ओहो, दो सात दूनी चौदह और सात तिया इक्कीस, टू अपॉन थ्री आ गया। तो कर लोगे सॉल्व दोनों को, आंसर निकाल लोगे, कर लोगे आराम से। चलो Question number 14, the value of the expression this, इस एक्सप्रेशन की वैल्यू चाहिए अपने को, तो क्या करेंगे बताओ। सबसे पहली बात 47 C4 plus J की वैल्यू रखो इसमें तो कितना आ जाएगा, J की वैल्यू 1 रखोगे तो 51 C3, 2 रखोगे तो 50 C3, 3 2 रख, 3 रखोगे तो 49, 49 C3 और बोलो क्या 48 C3। हो गए क्या सारे? 5 रखेंगे तो 47 और आएगा, 47 C3। बोलो मजा आया? मजा नहीं आया तो कोई बात नहीं, आया तो और भी अच्छी बात है ना, मजे लेने थोड़ी आए हो आप, सही है। तो सुनो 47 C4 और 47 C3 इन दोनों का पेयर बनाओ, बन रहा है क्या? 47 C4 और 47 C3, NCR plus NCN minus NCR plus one है ना, NCR plus NCR plus one क्या हो जाता है, N plus one C R plus one. तो N plus one कौन सा बड़ा है इन दोनों में, 47 है, तो 47 प्लस वन कितना हो जाएगा बताओ, 48 C, नीचे बड़ा कौन है 4, तो 4 आ जाएगा। अब इसका और इसका पेयर देखो आप ध्यान से, ऊपर वाले दोनों सेम है अपर इंडेक्स और लोअर इंडेक्स में एक का अंतर है, तो क्या बन जाएगा दोबारा से n plus one C R plus one, तो n plus one करेंगे तो कितना हो जाएगा 49 और नीचे क्या आ जाएगा 4। फिर 49 के साथ बनाओगे आप तो 49 के साथ बनाओगे तो क्या बन जाएगा 50 सी फोर, फिर इसके साथ बनाओगे तो क्या हो जाएगा 51 सी फोर, फिर इसके साथ बनाओगे तो क्या आंसर आ जाएगा 52 सी फोर। तो इसके जो आंसर आते हैं वो आते हैं आंखों ही आंखों में। तो ये जो सीरीज बनती है ना, इसके लिए आप क्या करना है आपको, आंखों ही आंखों में सॉल्व होना चाहिए आपसे, आपको मतलब देखते समझ में आना चाहिए कि अच्छा हाँ इसका तो आंसर ये हो जाएगा। आगे समझ में चलें। 15 let n1 n2 n3 n4 इस ऑर्डर में है, be positive integer such that this equal to 14 then the number of such distinct arrangements क्या होंगे। तो एक काम करो, पहले तो आप ये चेक करो कि ये कहना क्या चाह रहा है। ये वैल्यू सबसे छोटी है, फिर इसके बाद ये आनी चाहिए, फिर इसके बाद ये और इसके बाद ये, इस तरीके के आपको अरेंजमेंट देखने हैं n1 n2 n3 n4 के कितने बन सकते हैं। तो शुरुआत किससे करेंगे बताओ, क्या लिखा हुआ है यहाँ पे, पॉजिटिव इंटीजर्स, तो क्या बोलेंगे अपन 1 2 3, और इन सबका सम कितना है 14, तो कितना बच गया बताओ, 1 और 2 3, 3 और 3 6, 6 और 8 कितना हो गया 14। तो एक तो ये बन गया ऑर्डर, रिपीट कर रहा हूं मैं बात को अपनी, n1 plus N two plus N three plus N four बराबर दे रखा है अपने को 14। ऐसे चार नंबर हैं जिनका सम कितना है 14 होना चाहिए, और उनका ऑर्डर कुछ ऐसे होना चाहिए कि ये वैल्यू सबसे छोटी होनी चाहिए, सेकंड वैल्यू उससे बड़ी, थर्ड वैल्यू उन दोनों से बड़ी और फोर्थ वैल्यू उन तीनों से बड़ी। तो इस ऑर्डर में आपको ये चार नंबर सेलेक्ट करने हैं। तो मैंने एक अरेंजमेंट सेलेक्ट कर लिया, 1 2 3 लिख दिया, सबसे आसान तरीका, फिर लास्ट वाले में जो बच गया वो लिख दिया, क्योंकि सबका सम कितना होना चाहिए 14, इसलिए बताओ दूसरा पेयर क्या बन जाएगा 1 2, अब यहाँ पे 4 कर दो तो 4 के साथ क्या आ जाएगा बताओ, एक और दो तीन, तीन और चार सात, सात और सात चौदह, ठीक है। और बताओ एक और पेयर कौन सा बन जाएगा। अब वन टू, अब इसको फाइव कर दो, ये कितना बच जाएगा, सिक्स बच जाएगा, एक कम हो गया, यहां से एक बढ़ गया, वहां से एक कम हो गया, एट, है ना। ये हो गया सिस्टम सेट लास्ट के दो का। अब बताओ इसको मैं थ्री कर दूं, वन थ्री फोर, अब एक और तीन चार, चार और चार आठ, आठ और छह फोर्टीन, ये आ गया, सही है। अब इसके बाद इसको फाइव करोगे आप तो फाइव करने पे क्या हो जाएगा, इसमें से एक कम करोगे तो ये भी फाइव हो जाएगा, मतलब नहीं है कोई, है ना, बराबर हो गए दोनों नंबर्स। चलो अब ऐसा करते हैं, आप इसको चेंज करो सेकंड नंबर वाले को, अच्छा थर्ड को चेंज कर दिया, सेकंड को चेंज कर दिया, अब फर्स्ट को चेंज करके देख लेते हैं। फर्स्ट को चेंज क्या करें, टू कर दें, टू थ्री फोर, कितना बच गया बताओ, दो और तीन पांच, पांच और चार नौ, नौ और यहाँ पे कितना है फोर्टीन, तो फाइव आ जाएगा, बिल्कुल सही है। तो यही लास्ट अरेंजमेंट है, इसके अलावा लास्ट अरेंजमेंट कोई बन नहीं सकता। सोच के देखो आप, यहाँ पे थ्री से शुरू करोगे तो यहाँ कितना जाएगा सिक्स, और वो अवेलेबल नहीं है, क्यों, क्योंकि सबका सम फोर्टीन से फिर ज्यादा हो जाएगा, पता की समझ। तो ये कितने अरेंजमेंट हो गए, एक दो तीन चार पांच, तो फाइव आ रहा है इसका आंसर, इसका मतलब तो कर लोगे। ये आईआईटी में भी आया था क्वेश्चन ऐसा है ना। चलें आगे, बस चलो नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, सोलहवें नंबर क्वेश्चन में कह रहा है a car plate number containing only three और फोर डिजिट्स। एक कार प्लेट है जिसके तीन या चार डिजिट के नंबर हो सकते हैं, और कह रहा है कि not containing the digit zero, zero नहीं आना चाहिए उन नंबर्स में, ठीक है। Let the maximum number of car that can be numbered is, अच्छा तो मैक्सिमम नंबर कितनी कार नंबर करी जा सकती है, मतलब कितनी प्लेट नंबर नंबर प्लेट बनाई जा सकती है टोटल। तो एक काम करें, पहले एक कार प्लेट नंबर तीन या चार अंक की है जिसमें शून्य नहीं आता है, तो विभिन्न नंबर की अधिकतम, ठीक है, तो विभिन्न नंबर की अधिकतम कितनी नंबर प्लेट बनाई जा सकती है, ठीक है, अलग अलग नंबर की नंबर प्लेट बनानी है, वो कितनी बनाई जा सकती है मैक्सिमम। तो देखो सबसे पहले ये बताओ, चार नंबर की नंबर प्लेट बनानी है मेरे को, चार डिजिट की, तो इसमें जीरो नहीं आना चाहिए, तो क्या आ सकता है, कोई भी नौ बचे हुए नौ में से कोई, बचे हुए नौ में से कोई भी एक नंबर, कोई भी एक, कोई भी एक, तो ये तो कितना हो गया, चार डिजिट वाली तो नंबर प्लेट बनेगी नाइन की पावर फोर प्लस तीन डिजिट वाली कितनी बन जाएगी बताओ, nine into nine into nine, तो कितना हो गया नाइन की पावर थ्री, तो कितना आंसर आ गया सीधे। ये तो बहुत आसान हो गया क्वेश्चन है ना, लेकिन समझना टफ था क्वेश्चन को बस, है ना। तो कितना आंसर आ जाएगा देख लो जो भी आ रहा है, नाइन की पावर फोर का मतलब क्या हो गया, नाइन की पावर थ्री कॉमन ले लें इसमें से पहले, क्या बचेगा नाइन प्लस वन, तो नाइन की पावर थ्री का मतलब कितना हो गया seven twenty nine into ten, तो सेवन टू नाइन जीरो आ गया आंसर। तो ऑप्शन नंबर थर्ड सही है इसका मतलब, सेट है। चलो 17 क्वेश्चन में, in a class of 20 students having 20 chairs in 5 rows of 4 each. देखो समझो क्वेश्चन को, क्वेश्चन में ये कहना चाह रहा है कि एक क्लास में क्या है, 20 चेयर रखी हुई है और हर एक जिसमें हर एक रो में 4 चेयर हैं, यही कह रहा है, देखने तो ध्यान से, 5 रो ऑफ 4 ईच, ठीक है, 5 रो हैं टोटल, है ना। देखो बना दी मैंने 20 चेयर शानदार सी। अब इनमें क्या बताना है, बिठाना है अपने को, बच्चों को बिठाना है, जिसमें 10 लड़के हैं और 10 लड़कियां हैं, और इस तरीके से बिठाना है कि किसी भी लड़के के आगे लड़का नहीं होना चाहिए, पीछे लड़का नहीं होना चाहिए, दाएं और बाएं कोई भी लड़का नहीं होना चाहिए। इसका मतलब क्या हो गया कि यदि यहाँ पे बॉय बैठा है तो इसके चारों तरफ क्या होनी चाहिए, गर्ल्स होनी चाहिए, मतलब एक लड़का 4 लड़कियों से घिरा होना चाहिए, या फिर एक लड़की के क्या होना चाहिए, चारों तरफ क्या होना चाहिए, बॉयज होने चाहिए। सही सिस्टम सेट हो गया। आगे समझे, यहाँ पे कौन आएगा, गर्ल, ठीक है। तो कुल मिला के कुछ ऐसा अरेंजमेंट बनने वाला है। तो अब आप ध्यान से देखो ना, तो इसको मैं ये कहना चाहूंगा कि आप इसको समझो किसकी हेल्प से, चेस की हेल्प से। याद आ रहा है चेस बोर्ड देखा है आप लोगों ने, तो चेस बोर्ड में क्या होता है, एट बाई एट का होता है चेस बोर्ड। यहाँ पे मैंने मान रहा हूँ, यहाँ पे एट बाई एट का चेस बोर्ड होता है, और यहाँ पे क्या होता है, एक व्हाइट होता है तो दूसरा ब्लैक, फिर व्हाइट फिर ब्लैक, ऐसे तो चलते हैं। तो अब मेरी बात सुनो, यहाँ पर ये जो 20 चेयर है इसमें 10 तो क्या हो गई बॉयज के लिए चेयर बन गई एक तरीके से, और 10 क्या हो गई गर्ल्स के लिए। तो मैंने क्या किया, बिल्कुल ऐसे ही व्हाइट ब्लैक व्हाइट ब्लैक ऐसे बना दिया, G B G B G B G B करके, है ना। तो 10 तो जी हो गए और 10 बी हो गए। तो बताओ मेरे को, आप छोटी सी बात बताओ, 10 जी को बिठाना है तो कितने तरीके से बिठा सकते हैं, 10 फैक्टोरियल। 10 बॉयज को बिठाना है तो क्या कर सकते हैं, 10 फैक्टोरियल। लेकिन होगा क्या, जहां बॉयज बिठाए थे उनकी जगह गर्ल्स भी आ सकती हैं, तो टोटल तरीके कितने हो गए, इंटू टू, तो कितना आंसर आ जाएगा बताओ, टू इंटू टेन फैक्टोरियल का स्क्वायर। तो कौन सा ऑप्शन होगा, ऑप्शन नंबर 1। रिपीट करके सुन लो यदि समझ में नहीं आया हो तो। आगे बात समझ में वैसे, है ना, 10 लड़के बिठाने हैं, 10 लड़के बिठानी है, और इस तरीके से बिठानी है कि कोई भी लड़के के आगे पीछे दाएं बाएं क्या नहीं होना चाहिए, लड़का नहीं होना चाहिए, और लड़की के साथ भी सेम केस। तो मैंने क्या करा, चेस बोर्ड जो होता है ना, बिल्कुल उसी के यहाँ पे समझो आप कि जितने व्हाइट बॉक्सेज हैं उतने ही ब्लैक बॉक्सेज हैं ना। तो उनको बिठाने तरीके कितने होंगे, पहले लड़कों को बिठा दिया फिर लड़कियों को बिठा दिया, है ना। चलो next question number 18, on a new new year day every students of class sends a card to every other student. नई साल के दिन, नए वर्ष के दिन क्या होता है, प्रत्येक विद्यार्थी दूसरे विद्यार्थी को क्या करता है, एक कार्ड भेजता है। अब कार्ड भेज रहा है, हर एक भेजेगा, हर कोई भेजेगा दूसरे को, है ना, और एक्सेप्ट भी करेगा वो। तो क्या कर रहा है, एक, एक बच्चा दूसरे बच्चे को कार्ड भेजता है, और टोटल, टोटल जो पोस्ट होते हैं कार्ड वो कितने होते हैं, 600। तो बताओ कितने टोटल स्टूडेंट्स रहे होंगे। तो मान लिया मैंने, है ना, मान लिया, क्या मान लिया मैंने, मान लिया मैंने कि एन स्टूडेंट्स हैं टोटल, कितने स्टूडेंट्स हैं, एन। तो एन स्टूडेंट्स हैं, उन सभी को आपस में एक दूसरे को क्या करना है, कार्ड भेजना है। तो ये बताओ एक बच्चा दूसरे बच्चे को एक बार में कार्ड भेजेगा, तो एन में से मैंने क्या कर लिया, कोई भी दो बच्चे सेलेक्ट कर लिए जिन्होंने कार्ड भेजा आपस में, है ना, इनटू ये हो गया एनसी टू। अब इक्वल एनसी टू, एक कार्ड इसने इसको भेजा और दूसरा इसने इसको भेजा, तो इंटू टू फैक्टोरियल बराबर कितना हो जाएगा बताओ, कितने कार्ड भेजे टोटल 600, तो इक्वल टू कितना हो गया 600। तो कितना आंसर आ गया बताओ, n into n minus one upon में टू इंटू टू बराबर छह सौ, तो ये टू से टू कट गया, क्या हो गया n square minus n minus छह सौ बराबर जीरो। तो कितना आ जाएगा आंसर, निकाल लोगे आंसर, कर लो इसको सॉल्व कर लो जो भी आंसर आ रहा है ना, प्रैक्टिस करने है इसके पास। तो कितना हो जाएगा कर लोगे, पच्चीस पच्चीस छह सौ पच्चीस, तो पच्चीस इंटू चौबीस आ गया, इसका मतलब n minus twenty five into क्या आ जाएगा, माइनस का चाहिए तो n plus twenty four equal to zero, तो एन की वैल्यू ट्वेंटी फाइव आ गई। इसका मतलब कितने स्टूडेंट्स हैं क्लास में टोटल ट्वेंटी फाइव होंगे। चलें आगे, चलो next question number nineteen, in how many ways six different books can be distributed between four persons so that each person get at least one book. हर एक आदमी को, प्रत्येक व्यक्ति को कम से कम एक किताब मिले, तो छह किताबों को कितने प्रकार से बांटा सकता है चार लोगों में, है ना, कम से कम एक किताब मिलनी चाहिए चारों को, है ना। तो बताओ छह किताबें हैं, अब डिफरेंट चीजें डिफरेंट लोगों को बांट रहे हैं ना, आइडेंटिकल बांट रहे होते तो क्या लगा देते थे one, n plus r minus one C r minus one, है ना। तो ग्रुप फॉर्मेशन से डिफरेंट चीजें डिफरेंट लोगों में बांटनी है ना। तो बताओ छह के चार मेरे को ग्रुप बनाने हैं अलग अलग, हर किसी को कम से कम एक तो मिलनी चाहिए, तो एक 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 तीन हो गई, बची हुई तीन इसको दे दी है ना। एक तरीका तो ये हो गया। दूसरा, छह किताबों को मैंने एक को एक दी, एक को एक दी और तीसरे को दे दी मैंने मान लो दो, तो कितनी बच गई अब, दो और दो चार, चार और दो छह, ये हो गया। इसके अलावा कोई और नहीं बन सकता। आप इसको आप थ्री करोगे तो लौट के वही आ जाएगा, किसी एक को टू करोगे तो लौट के यही चला जाएगा दोबारा से, है ना। तो कुल मिला के बात बेकार है, कम से कम एक तो देनी है, है ना। तो इसके अलावा कोई और अरेंजमेंट नहीं बनना। तो इसका मतलब क्या हो गया, क्या हो जाएगा तरीका बताओ, सिक्स फैक्टोरियल अपॉन में ग्रुप्स कौन कौन से हैं, एक तो थ्री फैक्टोरियल वाला और एक वन, तो वन के कितने हैं, तीन है, तो इंटू थ्री, तीनों लेकिन सेम है तो divide by three factorial into four factorial, क्यों, क्योंकि इनको अरेंज कर देंगे आपस में चारों को, प्लस सेम यहां पर सिक्स फैक्टोरियल अपॉन में वन फैक्टोरियल का स्क्वायर इंटू टू फैक्टोरियल, क्योंकि दोनों सेम ग्रुप हैं, सेम नंबर ऑफ ग्रुप हैं, इंटू टू फैक्टोरियल का square but divide by two factorial into four factorial. इसको सॉल्व कर लो आप, आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है।
Next question number twenty, number of six digit numbers in which sum of square of digit is nine. Six digit के ऐसे कितने नंबर बन सकते हैं जिनके सम ऑफ स्क्वायर कितना हो, नाइन हो। तो एक काम करते हैं अपन छोटा सा, पहले तो एक नंबर मैं मान लेता हूं x one, x two, x three, x four, x five, x six, ये मैंने कोई भी नंबर मान लिया, ठीक है। और इस नंबर की जो डिजिट्स हैं छह की छह, इनके स्क्वायर का सम कितना आना चाहिए बताओ, नाइन आना चाहिए। इसका मतलब ये क्या कहना चाह रहा है कि एक्स वन का स्क्वायर प्लस एक्स टू का स्क्वायर प्लस एक्स थ्री का स्क्वायर प्लस एक्स फोर का स्क्वायर प्लस एक्स फाइव का स्क्वायर प्लस एक्स सिक्स का स्क्वायर, ये बराबर कितना होना चाहिए, नाइन होना चाहिए। तो क्या क्या पॉसिबिलिटी है सोचो आप। मैं क्या करूं, one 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 one, कितने वन हो गए, पांच, और बचे हुए एक को कर दूं टू का स्क्वायर, तो बोलो आ जाएगा नहीं आ जाएगा आंसर। चार डिजिट हो जाए one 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 one, पांच पांच हो जाए one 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 और एक हो जाए टू, तो सबके स्क्वायर का सम कितना आ जाएगा, नाइन आ जाएगा। एक और केस, एक और केस क्या ले सकते हैं, दो को ले लेते हैं दो दो, तो दो दूनी चार, दो दूनी चार, चार चार आठ हो गया, और एक और ले लो वन, बाकी कर दो आप जीरो डिजिट्स। तो ये भी एक पॉसिबिलिटी है। लास्ट पॉसिबिलिटी एक और बन सकती है, देखो zero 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 और तीन तीन नौ, वन ले लिया, टू ले लिया, थ्री ले लिया, अब इसके अलावा तो कुछ हो नहीं सकता। चार का स्क्वायर कितना हो जाएगा, सोलह, अपने को कितना चाहिए मैक्सिमम नौ। तो अब मेरी बात सुनो, अपने पास x1, x2, x3, x4, x5, x6 को सेलेक्ट करने के कितने तरीके हो गए, x ये पांच तो हो जाए one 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 और एक हो जाए दो, या फिर ये पॉसिबिलिटी है ना, पॉसिबिलिटी है। तो एक बात बताओ मेरे को आप, इन नंबर्स को अरेंज भी करना है सबको, तो one two three four five, एक दो तीन चार पांच और छह, छह डिजिट्स को क्या करना है आपको अरेंज करना है, तो सिक्स फैक्टोरियल आ गया। लेकिन वन कितनी बार आ रहा है, पांच बार आ रहा है, सेम आइडेंटिकल रिपीट हो रहा है, तो डिवाइड बाई फाइव फैक्टोरियल, तो कितना आंसर आ गया, छह आ गया इसका। अब यहां आ जाओ, ये इंपॉर्टेंट है, समझना मत ध्यान से, नहीं तो आप लोग सेकंड ऑप्शन टिक करके आ गए होगे इसका। इंपॉर्टेंट बात क्या है कि टू टू वन ये तीन ही नंबर हैं जिनको अपन आगे ला सकते हैं, क्योंकि जीरो यदि आगे आ गए, जीरो कोई भी एक आगे आ गया तो उस केस में ये नंबर क्या हो जाएगा, फाइव डिजिट का रह जाएगा, या फिर ये नंबर वन डिजिट का रह जाएगा लास्ट वाले केस में, है ना। तो ये ध्यान रखना है कि जीरो आगे नहीं आना चाहिए। तो इसका मतलब जो छह डिजिट का नंबर बनाना है उसमें वन टू टू इनमें से कोई एक आगे आना चाहिए। तो इसको समझो ध्यान से। अब आप यहां तक समझ आ गई बात, रब कर दूं थोड़ा सा, है ना, आ जाओ आ जाओ। देखो पहले वाले बॉक्स में मैंने वन रख दिया। अब इन पांच बॉक्स को भरने के तरीके कितने होंगे बताओ? पहले में वन आ गया तो बचे कितने, पांच डिजिट बच गए, तो उनको भरने का तरीका कितना हो गया, five factorial divide by two factorial into three factorial. क्यों? क्योंकि तीन तो जीरो हैं और दो टू हैं, तो ये तरीके होंगे नहीं होंगे। तो इसका आंसर कितना आ गया, दस आ गया मेरे ख्याल से, फाइव सी टू बनना है ना ये, यस दस आ जाएगा। अब आ जाओ यहां पर नेक्स्ट केस, जब मेरा नंबर टू से शुरू होगा तो बचे हुए पांच बॉक्स को भरने के तरीके कितने होंगे बताओ मेरे को जरा। ये पांच बॉक्स भरने के तरीके कितने होंगे? टू यहां से आ चुका है, एक बचा कौन, वन और टू बचे और तीन जीरो बचे, तो फाइव फैक्टोरियल डिवाइड बाय बोलो कितना, थ्री फैक्टोरियल। क्यों? क्योंकि एक टू टू, टू यहां गया, बस एक ही टू बचा था तो इसलिए यहां पे रिपीट नहीं हुआ। तो कितना आंसर आ गया इसका? इसका आंसर आ गया पांच चौक बीस, ठीक है। तो कितना आंसर आ गया बताओ? अच्छा थ्री वाला रह गया लास्ट। अब थ्री वाले को तो शुरू में थ्री रखना पड़ेगा अपने को, थ्री के अलावा कुछ आ नहीं सकता आगे। तो थ्री के बाद क्या आएगा, एक दो तीन चार पांच, बस यही बनेगा नंबर, एक ही नंबर बनेगा इसका, इसके बीस और इसके दस। तो आंसर कितना आ गया बताओ, दस और बीस तीस, तीस और एक इकतीस, इकतीस और छह थर्टी सेवन। तो आंसर आ गया अपना टोटल थर्टी सेवन। सही है। चलो आगे चलें। जब भी ऐसे आए ना केस बना लो आप, पहले वन से शुरू कर दिया फिर टू से। चलो next, number of ways in which seven Indian and seven European people can be seated on a round table so that no two European are consecutive. देखो एक गोल मेज पर सात भारतीय और सात यूरोपियन को बिठाना है जिसमें कोई भी दो यूरोपियन एक साथ ना हो। जैसे ही बोला मैंने दो यूरोपियन एक साथ ना हो, समझ जाओ क्या गैप में डालना है, किसके, भारतीयों के, क्योंकि यूरोपियन साथ नहीं होने चाहिए, भारतीय साथ हो जाए कोई दिक्कत नहीं है ना, यूरोपियन नहीं होने चाहिए, वैसे कोई भी साथ नहीं रहेगा, है ना। चलो एक गोल मेज है, इस पे मेरे को सात लोगों को बिठाना है, कितने तरीके होंगे बताओ, seven minus one factorial into gap कितने आ गए, उतने आएंगे जितने लोग हैं क्योंकि गोल चेयर है, तो कितना हो गया seven into seven factorial, gap में बिठा दिया, तो कितना हो गया answer six factorial into seven factorial. आसान क्वेश्चन था बिल्कुल, कोई दिक्कत नहीं थी। चलो नेक्स्ट बाईस number question, number of ways in which पांच बॉयज और पांच girls can be seated on a circular table alternately if a particular boy and girl are never adjacent to each other in any arrangement are.
कोई भी दो, अच्छा ये कह रहा है कि पांच बॉयज हैं और पांच गर्ल्स हैं, तो समझो इसको ध्यान से, अच्छा क्वेश्चन है। Five girls and five boys, इनको क्या करना है, एक गोल मेज पे बिठाना है। तो कितने तरीके से बिठा सकते हैं? यदि पर्टिकुलर एक लड़का और लड़की ना साथ में नहीं होने चाहिए, साथ में होगी दिक्कत होगी, तो इसलिए क्या है साथ में नहीं होने चाहिए। तो साथ में नहीं होंगे तो फिर क्या होगा, देखो सबसे पहले मैंने क्या किया, किसी को भी है ना, कोई बॉयज ले लो या गर्ल्स ले लो, है ना, पहले मैंने बॉयज को बिठा दिया, चलो लेडीज फर्स्ट, तो गर्ल्स को मैंने पहले बिठा दिया, ठीक है। G one, G two, G three, G four और जी फाइव, पांच गर्ल्स को बिठा दिया। कितने तरीके हो गए पांच गर्ल्स को बिठाने के बताओ? Five minus one factorial into. अब आगे चलो, अब मेरे को बॉयज को बिठाना है। अब ये बताओ, मान लो वो जो पर्टिकुलर गर्ल है ना वो जी वन है, मैंने मान लिया वो पर्टिकुलर जो गर्ल है वो जी वन है। अब इसके साथ ना बी वन को नहीं बिठाना मेरे को, मतलब मैंने मान लिया जी वन और बी वन ऐसे वो जोड़ा है जिसको साथ नहीं बिठाना, तो जी वन के साथ बी वन नहीं बिठाना, बी वन यहां नहीं बैठेगा और यहां नहीं बैठेगा, यहां तो बैठ सकता है तीनों में से, तो इन तीनों में से कोई एक जगह चुन ली मैंने, किसके लिए, बेचारे बी वन के लिए, तो बी वन को यहां बैठा दिया। अब बचे कितने जगह, चार, तो उन चार जगहों में किसको बैठा दिया मैंने, बचे हुए चार लड़कों को। तो कितना आंसर आ गया मेरा बताओ, three C one into four factorial into four factorial, कितना आंसर आ रहा है बताओ। अच्छा ऑप्शंस में क्या है, फोर फैक्टोरियल फोर फैक्टोरियल, और ये कितना हो गया तीन, three into four factorial four factorial. तो देखो ऑप्शन कौन सा मैच हो रहा है, फोर फैक्टोरियल फोर फैक्टोरियल। अच्छा तो एक काम करते हैं अपन, थोड़ा सा चेंज करते हैं फिर इसको, फाइव बना लो एक को, फाइव तो बनेगा नहीं, सिक्स बना, सिक्स बन जाएगा, सिक्स बना लो, सिक्स बन जाएगा, हाँ तो सिक्स फैक्टोरियल बन गया, बिल्कुल सिक्स फैक्टोरियल में आंसर आएगा किसी एक में से, है ना। तो देखो सिक्स कैसे बनेगा, समझ गया, आ गया ना, समझ आया नहीं आया? अरे नहीं आया क्या, अब आएगा समझ में। देखो three factorial four factorial four factorial, इसको मैंने क्या किया, छह पंजे तीस, थर्टी से मल्टीप्लाई और डिवाइड कर दिया, तो थर्टी से मल्टीप्लाई का मतलब क्या होगा, फाइव इंटू सिक्स, तो ये तो बन गया सिक्स फैक्टोरियल। अब इसको सॉल्व कर लो आप, कितना हो गया ये टेन, फोर फैक्टोरियल का मतलब कितना हो गया चौबीस, चौबीस का मतलब हो गया बारह बटे पांच, तो इसका मतलब आंसर आ रहा है मेरा थर्ड, सही है। तो ऐसे चेंज भी करना पड़ सकता है आपको, ठीक है। चलो आगे, Gullu has six friends in how many ways he can invite one or more of them to dinner. बहुत ही कॉमन क्वेश्चन है, हर किताब में हर शीट में दे रखा है। तो क्या और क्या कहना चाह रहा है गुल्लू है, गुल्लू क्या कह रहा है कि छह फ्रेंड्स हैं तो उनको खाने पे बुलाना चाहता है वो, और खाने पे बुलाने में उसको कम से कम एक बंदे को बुला सकता है, कम से कम एक दोस्त को, तो एक को बुला सकता है, दो को बुला सकता है, तीन को, चार को, पांच को या छह के छह को, सबको भी बुला सकता है। तो इसका मतलब क्या हो गया, कम से कम एक को बुलाने के तरीके कितने होते हैं बताओ, टू की पावर सिक्स माइनस वन, है ना, एन चीजों में से कम से कम एक चुनना है, तो टू की पावर एन माइनस वन, तो कितना आंसर आ जाएगा, टू फिफ्टी फाइव आ जाएगा इसका आंसर। टू टू सिक्सटी थ्री आएगा शायद, है ना, टू की पावर सिक्स मतलब सिक्सटी फोर। कर लोगे? चलें आगे। Yes, twenty four question, twenty fourth question में कह रहा है ये number of ways in which sixteen identical toys are to be distributed among three children such that each child does not receive less than three toys. सोलह आइडेंटिकल चीजों को है ना किसमें बांटना है, तीन बच्चों में, कम से कम तीन टॉयज मिलनी चाहिए, तो कम से कम तीन मिलनी चाहिए, इसका क्या हो गया x one plus x two, ये क्वेश्चन वैसे ही हो गया कुछ कुछ है ना, एक्स थ्री इक्वल टू कितना हो गया सोलह, और हर एक की वैल्यू क्या है ग्रेटर देन इक्वल टू थ्री है, तो कितना हो जाएगा T one plus T two plus T three बराबर कितना हो जाएगा बताओ, तीन तीन नौ, सेवन बचेगा, तो सात चीजों को तीन लोगों में बांटना है, तो कितना हो गया, ये तो greater than equal to zero आ गया ना, अभी समझाया था ना, इसलिए बार बार समझाने की जरूरत नहीं है अब। तो कितना हो जाएगा बताओ, सात चीजों को तीन लोगों में बांटना है, तो N plus R minus one C R minus one, कितना आ गया सात और तीन दस, नाइन सी टू आ गया, और नाइन सी टू की वैल्यू कितनी होती है, दो चौक आठ, चार नौ छत्तीस, option number third is correct. समझ में आ रही बात नहीं आ रही है? ये है तो परम्यूटेशन कॉम्बिनेशन जो चैप्टर वो ऐसा है कि आपका यदि दिमाग अच्छा चल रहा है और आपने पूरा मतलब आपको हर चीज रटने की जरूरत नहीं है ना, आप दिमाग से समझो क्वेश्चन को तब करो। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर, question number पच्चीस। Malika writes letters to five friends and addressed the corresponding, ठीक है, मलिका कोई है, बच्ची है ना, तो लड़की है, और वो क्या करती है, अपने पांच दोस्तों को लेटर लिखती है ना, लेटर लिखती है, तो वो कह रहा है कि पांच तो क्या है लेटर हैं, और उनके करस्पॉन्डिंग पांच क्या है एनवेलप हैं, लिफाफे हैं। अब वो कह रहा है कि कम से कम है ना एटलीस्ट तीन, कम से कम तीन गलत लिफाफों में चले जाएं, मतलब उसका लेटर उसको और उसका लेटर उसको मिल जाए ना, तो ऐसे कम से कम तीन गलत लिफाफों में जाने के चांसेस कितने हो सकते हैं ना। तो ऐसे number of ways, in how many ways she can send letters such that at least three of them get wrong envelope, यानी क्या हो गया रॉन्ग लेटर है ना, गलत लेटर मिले कम से कम तीन लोगों को। तो एक काम करो, आपके पास टोटल कितने हैं, पांच लेटर हैं, तो पांच में से आपको क्या करना है, गलत भेजना है कम से कम तीन को। तो आपने क्या किया, पांच में से दो चुन लिए सही वाले, बाकी तीन का क्या कर दिया डी अरेंजमेंट। फिर मैंने क्या किया, पांच में से एक चुन लिया सही भेजने के लिए, और बाकी सबका क्या कर दिया डी अरेंजमेंट। और मैंने पांच में से कोई भी नहीं चुना है ना, सबका सबका क्या कर दिया डी अरेंजमेंट।
है ना। यहाँ पे दो को सेलेक्ट करके उनको सही में भेज दिया, उसका एक तरीका हो गया, और बाकी सबको गलत में। यहाँ एक चुन लिया, उसको सही में भेज दिया, बाकी सबको गलत में, ठीक है। तो क्या हो गया आंसर बताओ, ये तो आ गया टेन, डी थ्री की वैल्यू आपको याद होगी कितने होते हैं दो, फाइव सी वन की वैल्यू कितनी होगी फाइव, डी फोर की वैल्यू कितनी होती है याद है नाइन। ये आप याद रखो है ना, कि जिससे कि वहां पे टाइम खराब नहीं हो आपका। तीन को गलत भेजने का तरीका कितना होता है दो, चार के लिए तीन, चार के लिए कितना होता है नौ, और पांच के लिए कितना होता है चौवालीस, है ना, फोर्टी फोर। तो कितना आ रहा है हम देख लो, फोर्टी फाइव और फोर्टी फोर नाइनटी नाइन, नहीं पैंतालीस नहीं नब्बे, यानी एट्टी नाइन, एट्टी नाइन और बीस कितना हो गया वन जीरो नाइन आ गया, तो वन जीरो नाइन, इसका मतलब थर्ड ऑप्शन सही है। काफी कॉमन क्वेश्चन है ना ये वाला भी। चलो नेक्स्ट, अब अपने शुरू होते हैं क्या, सेक्शन बी शुरू होता है जिसमें है इंटीजर टाइप क्वेश्चंस, ठीक है। चलो तो शुरू करते हैं question number one. Consider a polygon of n sides which satisfies the equation this. पहली बात तो अपने को एन की वैल्यू निकालनी है यहाँ से, तो एन की वैल्यू निकाली जाए। इसको सॉल्व कर लोगे आप, मैं करके दिखाऊं। एन फैक्टोरियल और नीचे क्या आ जाएगा एन माइनस फोर फैक्टोरियल, ऐसे यहाँ पे आ जाएगा एन माइनस वन फैक्टोरियल और नीचे आ जाएगा एन माइनस सिक्स फैक्टोरियल। इसको सॉल्व कर लोगे आप आराम से, तो एन की वैल्यू आएगी यहाँ से टू और टेन, एन की वैल्यू आएगी टू और टेन, मैं आपको बता दूं। तो एन के लिए टू तो पॉसिबल नहीं है क्योंकि वन पी फाइव है ना, अपर इंडेक्स छोटा हो जाएगा लोअर से, है ना, तो ये तो पॉसिबल नहीं है। लेकिन अपन ऐसा कर सकते हैं क्या कि एन की वैल्यू जब टेन लोगे तो क्या कह रहा है अब आगे सुनो ध्यान से, then number of quadrilateral that can be made by using the vertices of the polygon of n sides if exactly two adjacent sides of the quadrilateral are common to the sides of n side polygon, है ना। क्वेश्चन को समझो ध्यान से, हो सकता है कुछ बच्चों को क्वेश्चन समझ में नहीं आया हो। पहले कह रहा था कि ये जो एक इक्वेशन दे रखी है उससे आप एन की वैल्यू निकालें, आपने निकाल ली, एन की वैल्यू आ गई दस। दूसरी बात, एन की वैल्यू आ गई है अब अब ये क्या कह रहा है कि एन साइडेड कोई पॉलीगन है अपने पास, बहुभुज है कोई, है ना, एन साइड का, मान लो ऐसे रहा होगा, है ना, ऐसे एन साइड का, तो कितनी साइड आ रही है इसमें, दस आ रही है क्या, दस आ गई है ना, दस आ गई। तो अब वो कह रहा है कि इसमें से हमने को क्या करना है, इस पॉलीगन के वर्टेक्स को लेकर एक क्वाड्रिलेटरल बनाना है, और खास बात ये होनी चाहिए, कंडीशन ये है उसमें कि क्वाड्रिलेटरल की दो एडजेसेंट साइड उस पॉलीगन की दो साइड होनी चाहिए, यानी कि पॉलीगन और क्वाड्रिलेटरल में दो साइड कॉमन होनी चाहिए, और कौन सी होनी चाहिए कॉमन, एडजेसेंट। एडजेसेंट मतलब संलग्न, यानी कि बड़ा अड़ोस पड़ोस वाली, यानी कि जैसे दो साइड है ये दोनों क्या होनी चाहिए, सेम, कॉमन, क्या होनी चाहिए, कॉमन। तो ऐसा कितने तरीके से अपन कर सकते हैं, तो ऐसे कितने क्वाड्रिलेटरल बन सकते हैं। तो सुनो अब मेरी बात ध्यान से, ये समझ आ गया होगा सबको, मिटा दूं यहां से। चलो एन की वैल्यू आ गई आपकी टेन, ठीक है। अब सुनना मेरी बात ध्यान से, ऐसे बनना है मान लो, है ना, ऐसा कुछ है। तो आपने मान लियो, आपने मान लो ये आ गया है ना, ये दो साइड सेलेक्ट कर ली आपने, है ना, ये एक क्वाड्रिलेटरल बन गया जिसकी दो साइड तो ये नहीं है ना, बाकी दो साइड और चाहिए मेरे को। तो ये बताओ क्वाड्रिलेटरल के कितने वर्टेक्स होते हैं? चार होते हैं, जिसमें से तीन वर्टेक्स तो यहां पर आ चुके हैं, दिख रहा है नहीं दिख रहा है सबको बताओ? तीन वर्टेक्स आ चुके हैं किसके? क्वाड्रिलेटरल के, चतुर्भुज के। अब बस एक शीर्ष और मिल जाए मेरे को तो क्या बन जाएगा पूरा का पूरा क्वाड्रिलेटरल। अब ये बताओ क्या वो शीर्ष ये हो सकता है? नहीं हो सकता, क्योंकि इसको ज्वाइन कर दिया मैंने इससे, तो ये वाली साइड भी कॉमन हो जाएगी, तो तीन साइड कॉमन हो जाएंगी किसमें? क्वाड्रिलेटरल में और बहुभुज में। तीन लगातार साइड क्या हो जाएंगी? कॉमन हो जाएंगी। लेकिन वो क्या कह रहा है, तीन लगा, दो लगातार साइड कॉमन होनी चाहिए, तीन नहीं हो सकती। तो सुनो मेरी बात, अब ना आप ये ले सकते, ना तो ये ले सकते, ना ही ये ले सकते, ना तो ये ले सकते, ना ये ले सकते। तो क्या ले सकते हैं भाई? तो तीन तो आप ले चुके हो, दो ये ले नहीं सकते, तो ऊपर कितने बच गए अभी रिमेनिंग में? पांच बच गए। तो इसका मतलब ये हो गया कि ये तीन को चुनने के कितने तरीके हो गए अपने पास? दस। अब ये सुनो, दस कैसे हो गए? दो आपको क्या लेनी है? एडजेसेंट साइड लेनी है कोई भी। टोटल साइड कितनी है? दस है, तो कोई भी एक पेयर चुनना है, तो दस में से कोई भी एक पेयर चुनना है आपको, तो दस ही तरीके होंगे, या तो आपने ये ले लिया, या फिर ये ले लिया, या फिर ये ले लिया, ऐसे। तो कितने हो गए? दस। तो दस तो ये हो गए अपने, क्या ये एडजेसेंट साइड चुनना। फिर बचे हुए कितने वर्टेक्स रह गए? एक, दो, तीन तो चले गए, दो ये चले गए जिसको अपन को लेना नहीं है, बचे कितने? पांच। उन पांच में से कोई एक ले लो आप, तो क्या हो गया, वो जो वर्टेक्स आएगा, मान लो वर्टेक्स यहां से आ गया, उसको आप ज्वाइन कर दो इससे, देखो तो आपके सामने क्या बन रहा है, ये बनना नहीं बन रहा। तो ये वो क्वाड्रिलेटरल है, वो ये वो चतुर्भुज है जिसकी दो भुजाएं तो कॉमन है, लेकिन बाकी दोनों क्या है, बीच में आ रही हैं। तो कितने तरीके हो गए ऐसे, कितने? पचास हो गए इसका मतलब। तो आंसर क्या आएगा इसका मतलब फिफ्टी। ठीक है, चलें आगे, चलो नेक्स्ट अगला क्वेश्चन दूसरा, number of zeros at the end of three thirty one factorial. ये तो आसान क्वेश्चन है, आपने किया हुआ है। क्या करते हैं अपन, जब टू और फाइव मिलता है तो टेन बनता है, तो इसमें आपको क्या करना है, बस exponent of five will give number of zeros, ठीक है ना, नंबर ऑफ जीरोज देगा आपको। तो क्या कर लो आप, एक्सपोनेंट ऑफ फाइव निकाल लो। तो कैसे निकालते हैं, याद है? याद है नहीं है? एक्सपोनेंट ऑफ फाइव कैसे निकालते हैं, थ्री थर्टी वन अपॉन में five G I F plus three thirty one upon five का square G I F, three thirty one upon five का cube G I F and so on. सही है। तो क्या हो गया बताओ, डिवाइड करो, फाइव से आप डिवाइड करोगे इसको तो कितना आएगा, पांच के तीस और पांच के तीस, ठीक है। तो थर्टी सिक्सटी सिक्स आ गया, क्योंकि ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन है ना ये, तो ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन का मतलब क्या होता है, पूर्णांक, एक इंटीजर लेना है आपको, है ना, उसकी वैल्यू क्या आएगी, इंटीग्रल वैल्यू आएगी। ये 66 आ गया। अब एक बार और डिवाइड कर दो 5 से इसको, तो पांच एकम पांच और पांच दिया पंद्रह, थर्टीन आ जाएगा। ये काम कर लोगे आप आराम से, है ना। फिर 5 से और कर दो इसको 13 को, तो फाइव टू जा टेन, अगला जो आएगा वो सारा क्या आ जाएंगे जीरो जीरो। क्यों? क्योंकि टू अपॉन फाइव कितना आएगा, पॉइंट फोर, और पॉइंट फोर का जी I F क्या होता है, जीरो। तो कितना आंसर आ गया देखो, 13 और 66 कितना हो गया, 69, 79 और 81। तो आंसर क्या आ रहा है बेटा, 81 आ रहा है। So you have to fill 81, ठीक है। चलो हाँ भाई, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थर्ड में क्या कह रहा है देखो, if the letters of the word Preeti are written in all possible ways, है ना, सिंपल सी बात है, रैंक निकालनी है। रैंक निकालने का आपको फंडा पता है क्या होता है। सबसे पहले जिस भी वर्ड की वो रैंक पूछ रहा है आपसे, जैसे इसमें पूछ रहा है किसकी, प्रीति की, तो सबसे पहले क्या करोगे, प्रीति के जितने भी लेटर्स हैं उन सबको अरेंज कर लोगे किसमें, डिक्शनरी में। आई रह गया, आई को यहां डाल दिया, ठीक है, E E I P Q R S T, है ना। चलो तो ई से बनने वाले सबसे पहले अपन क्या चेक करेंगे, ई से बनने वाले कितने वर्ड होंगे बोलो, कितने हैं ये, 5, तो कितना आंसर आ गया 5 फैक्टोरियल, तो कितना हो गया ये 120। नेक्स्ट ई के बाद दूसरे ई से जरूरत नहीं है लिखने की, क्यों, क्योंकि दोनों आइडेंटिकल हैं। फिर अब आ जाओ आई, आई से शुरू होने वाले कितने वर्ड होंगे बोलो, ये भी 5 फैक्टोरियल, लेकिन इसमें क्या हुआ, ई चला गया अंदर, तो दो ई एक जैसे हैं, तो उनको अरेंज करने के लिए क्या होगा, डिवाइड बाय 2 फैक्टोरियल, तो कितना बच गया ये 60, सही है। ई आ गया, आई आ गया, अब पी, अब पी की बारी आ गई। अब पी जैसे ही आया तो मेरे को याद आया, अच्छा मेरे को तो प्रीति की रैंक निकालनी थी, और प्रीति में तो पी सबसे पहले आ रहा है, तो पी हो गया फिक्स। अब पी फिक्स हो गया तो पी को आप काटो यहां से, मेरे को इसके बारे में बातें नहीं करनी है। अब पी चला गया, अब ई आएगा दोबारा से, लो मैं आ गया ऐसे, तो ई आ गया। अब ई जैसे ही आया, बचे कितने लेटर, 1 2 3 4, तो अरेंज करने का तरीका कितना हो गया, 4 फैक्टोरियल, तो कितना हो गया ये 24, सही है। अब आगे चलते हैं, पी हो गया, ई हो गया, अब ई के बाद कौन आएगा, आई आएगा, तो पी के बाद आई, आई तो मेरे को नहीं चाहिए, तो फिर इससे बनने वाले कितने होंगे, 4 फैक्टोरियल डिवाइड बाय 2 ई आ रहे हैं, तो डिवाइड बाय 2 फैक्टोरियल, तो कितना हो गया ये 12, सही है। अब आई के बाद कौन आएगा बताओ, आई के बाद आएगा आर, क्या तुम्हें आर चाहिए, हाँ बिल्कुल आर चाहिए मेरे को, तो आर को भी काटो, पी के बाद आर आ रहा था ना नाम में, तो फिर आर आ गया। आर के बाद कौन आएगा, ई आएगा, ई भी चाहिए क्या, हाँ ई भी मेरे को चाहिए, तो ई को फिर से काटो। फिर ई वाला ई आएगा यहाँ पर अल्फाबेटिकली ऑर्डर में है ना, तो फिर से ई चाहिए, हाँ बिल्कुल ई चाहिए, फिर से ये भी काटो। फिर क्या आएगा, आई आएगा, आई चाहिए आपको, आई नहीं चाहिए आपको, तो आई के बाद बनने वाले कितने वर्ड होंगे बताओ, एक ही होगा और वो होगा टी वाला, और फिर उसके बाद कौन आ जाएगा, खुद प्रीति।
फिर आ गई प्रीति। तो कितना हो गया टोटल? देखो ये एक वर्ड हो गया, तो कुल मिला कितने हो गए, एक और एक ये दो, दो और बारह, काउंट कर लो टोटल कितना हो गया, रैंक कितनी आ जाएगी, एक सौ अस्सी, दो सौ चार, दो सौ सोलह, दो सौ सत्रह, दो सौ अठारह, तो रैंक आ रही है टू हंड्रेड एटीन। तो अब वो क्या कह रहा था, sum of digits of P, P की, तो इस रैंक के सम ऑफ डिजिट कितना होगा, दो और एक तीन और आठ ग्यारह। तो बेटा आंसर फिल करना है आपको इसमें, दो सौ अठारह नहीं करना, क्या करना है, इलेवन। सही है, आगे क्वेश्चन में चलो next question number fourth, in how many ways a committee of six members can made out of four men and four women. चार मेन और चार वीमेन से क्या करना है, अपने को कमेटी बनानी है छह लोगों की। आसान क्वेश्चन है, हर शीट हर बुक में मिलता है। चलो तो बताओ, आठ लोग हैं, आठ लोगों में से छह लोगों की कमेटी बनानी है, जिसमें कैसे बना सकते हैं, तो, तो बताओ मैंने क्या किया, चार के चार तो आदमी ले लिए पहले, और बची हुई दो क्या ले ली महिलाएं, तो वो कैसे लेनी पड़ेंगी, फोर सी टू, या फिर क्या करो आप, लिख दूं यहाँ पे four men two women three men three women two men four women, इनके अलावा कोई और तरीके नहीं हो सकते। तो कितना आंसर आ गया बताओ, आप कर लोगे solve, four C three into four C three plus four C two into four C four, solve कर लेना, आंसर आ जाएगा। ये तो पता है ना एनसीएन की वैल्यू क्या होती है, वन, ये कितना हो जाएगा सिक्स, ये कितना हो गया फोर इंटू फोर, और ये कितना हो गया सिक्स इंटू सिक्स, तो ये आ गया थर्टी सिक्स, ये आ गया सोलह और ये आ गया छह। तो कितना आंसर आ गया बताओ, छह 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 अठारह, अठारह और अट्ठाईस, फोर्टी एट, कितना आ रहा है twenty two, thirty eight, forty eight, जो भी आ रहा हो, है ना। तो क्या हो जाएगा, रैंक आ गई छह और कर लोगे आराम सॉल्व, तो कितना आंसर आ रहा है फोर्टी एट, सही कर रहे हैं ना अपन ऐड, forty two fifty two fifty eight आ रहा है शायद, है ना। कर लोगे इतना तो ऐड कर लोगे आप, है ना, आराम से कर, चलें आगे। चलो सिंपल क्वेश्चन था ये वाला, है ना। Next and the last question fifth, number of points x comma y comma z can be traced by positive integral solution of x y z बराबर चौबीस। अच्छा क्वेश्चन है, काफी अलग क्वेश्चन है ना, करते हैं। देखो सबसे पहली बात आपसे कह रहा है x into y into z दे रखा है चौबीस, तो बताओ number of points x comma y comma z कितने बन सकते हैं, और पॉजिटिव इंटीग्रल सॉल्यूशन चाहिए अपने को, नेगेटिव वाले नहीं चाहिए, है ना, पॉजिटिव। तो बताओ चौबीस के फैक्टर्स क्या क्या हो गए, टू का क्यूब, एट थ्री जा ट्वेंटी फोर, ये आ गया। तो अब एक काम करते हैं, है ना, एक काम करते हैं, आपको बताना है x, y और z की वैल्यू, है ना, पॉसिबल इंटीग्रल क्या क्या हो सकते हैं, पॉजिटिव इंटीजर्स क्या क्या हो सकते हैं एक्स वाई जेड। तो ये बताओ x में टू और थ्री आ रहा होगा, तो टू की पावर मान ली मैंने अल्फा और थ्री की पावर मैंने मान ली बीटा, ये भी टू के और थ्री के फैक्टर्स में आएंगे, ये भी टू और थ्री के फैक्टर्स में आएंगे। तो इसको मैंने मान लिया अल्फा वन बीटा वन, इसको मैंने मान लिया अल्फा टू बीटा टू, और इसको मैंने मान लिया अल्फा थ्री और बीटा थ्री। सही है। अब इन तीनों को मल्टीप्लाई करना है मेरे को, मल्टीप्लाई कर दिया मैंने, तो एक्स वाई जेड कितना आ गया बताओ, टू की पावर हो गई alpha one plus alpha two plus alpha three, क्योंकि बेस सेम है तो पावर्स ऐड हो जाएंगी। मल्टीप्लाई थ्री की पावर क्या हो जाएगा, beta one plus beta two plus beta three, ये भी हो गया। अब आपसे कह रहा है कि ये जो आ रहा है ना, इसमें ये जो alpha one plus alpha two plus alpha three है, इन तीनों का सम कितना होना चाहिए बताओ, थ्री होना चाहिए। तो इसका मतलब alpha one plus alpha two plus alpha three बराबर कितना हो गया, थ्री। और दूसरा beta one plus beta two plus beta three, ये भी कितना होना चाहिए, ये होना चाहिए वन, क्योंकि थ्री की पावर कितनी थी यहां पर, वन। तो बताओ तीन आइडेंटिकल चीजों को तीन लोगों में बांटना है तो कितने तरीके होंगे, three plus three minus one C three minus one, और इसके कितने हो गए अपने, एक चीज तीन लोगों में बांटनी है तो one plus three minus one C three minus one, तो कितना आंसर आ गया, ये तो आ रहा आपका कितना फाइव सी टू, तीन और तीन छह, ये तो आ गया फाइव सी टू इंटू कितना हो गया ये चार, थ्री सी वन, कितना आ गया थर्टी आ गया आंसर, कितना आ गया थर्टी आ गया ना, कितना आंसर आएगा थर्टी। तो ये था आपका Math-Chem का सेवेंथ टेस्ट का सॉल्यूशन, इसको आप अच्छे से कर लें। Thank you.
Hello good morning friends. आज हमारे पास JEE का जो है सात नंबर मैथ, Math-Chem डीटीस है जिसका हम सॉल्यूशन करने जा रहे हैं। और myself doctor D Raj Rao, team chemistry CLC Sikar. तो देखिए हम सबसे पहले फर्स्ट क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन जो है हमारा, इन the reaction sequence, एक रिएक्शन दे रखी है आपको और उसमें आपको C H three C triple bond C H फिर ग्रिग्नार्ड रिएजेंट से रिएक्शन करवानी है। तो देखिए पहला स्टेप हमारे पास क्या होता है बच्चों, C H three C triple bond C H. अब इसमें ये एसिडिक हाइड्रोजन होता है, तो एसिडिक हाइड्रोजन होने की वजह से ये रिएक्शन कर लेगा। देखो ये माइनस हो जाएगा और ये H plus हो गया, एसिडिक हाइड्रोजन हो गया। तो इसकी रिएक्शन हम करा रहे हैं सी एच थ्री पर माइनस हो गया एम जी बी आर, ये हमारा प्लस हो गया। तो यहाँ पर सबसे पहला जो स्टेप आएगा वो सी एच फोर बन गई आपकी, सी एच फोर गैस हो गई, और प्रोडक्ट ए बना आपके पास में, वो बन गया C H three C triple bond C M G B R.
MgBr बन गया। अब ये जो है MgBr again reaction करेगा CO2 के साथ में, तो CO2 के साथ में इस तरह का मॉलिक्यूल होता है, यहाँ पर नेगेटिव ले लिया, यहाँ आपके पास पॉजिटिव आ गया। अब देखिए ये नेगेटिव है, ये पॉजिटिव है, न्यूक्लियोफाइल अटैक कर लेगा, यानी ये आपके पास में इस कार्बन पे अटैक हो जाएगा और अटैक होने के बाद में ये प्रोडक्ट बन जाएगा C H three C triple bond C और C double bond O negative. फिर फर्दर इसका होगा हाइड्रोलाइसिस, तो ये प्रोडक्ट हो जाएगा आपका C H three C C H three C triple bond C और फिर सी डबल ओ एच। तो ये हमारा आंसर जो आ जाएगा थर्ड आ जाएगा बच्चों, third answer is correct. Next question लेते हैं हम। Carboxylic acid can be reduce with, carboxylic acid can be reduce, यानी कार्बोक्सिलिक एसिड जो होता है ये ग्रुप होता है हमारे पास बच्चों। आप देखिए कार्बोक्सिलिक एसिड जो होते हैं ना, एच आई और पी से क्या हो जाते हैं, रिड्यूस होकर के बना लेते हैं, ये एल्केन ग्रुप में चले जाते हैं, सी एच थ्री में चले जाएंगे, यानी इससे बन जाएगा एल्केन, एल्केन में कन्वर्ट कर देते हैं अपन। तो ये हमारा फर्स्ट आंसर is correct. अब सोडियम बोरोहाइड्रेट एक माइल्ड रिड्यूसिंग एजेंट होता है बच्चों, ये माइल्ड रिड्यूसिंग एजेंट होता है जो क्या करता है, कुछ ही ग्रुप का रिडक्शन करता है, सबका नहीं करता। एसिड और एसिड डेरिवेटिव का तो कभी नहीं करता है, ठीक है। एसिड डेरिवेटिव में एक होता है आपका आर सी ओ सी एल, वो हाईली रिएक्टिव होता है, उसका करता है, बाकी का नहीं करता है। उसके बाद एल्डिहाइड का कर देता है, एल्डिहाइड को रिड्यूस कर सकता है। पीसीसी ये ऑक्सीडाइजिंग एजेंट हो गया बच्चों, ये ऑक्सीडाइजिंग एजेंट हो जाता है आपका, ठीक है। तो हमारा ऑल ऑफ these नहीं आएगा, ये mild oxidising agent of PCC, pyridinium chlorochromate, तो हमारा आंसर हो जाएगा फर्स्ट। नेक्स्ट चलते हैं। इन the given reaction, दी गई अभिक्रिया में हमारे को प्रोडक्ट पूछ रहा है। तो देखिए ये जो रिएक्शन आ रही है तो इसमें हमारे पास दो ग्रुप आ रहे हैं बच्चों, एक तो OH यहाँ आ रहा है, एक सी डबल ओ एच आ रहा है। तो ये जो OH है वो लिविंग ग्रुप का काम करेगा, ये वाला लिविंग ग्रुप नहीं होगा क्योंकि ये तो रेजोनेंस में जा रहा है। तो लिविंग ग्रुप यहाँ से रिमूव हो जाएगा और यहाँ रिमूव होकर के और Cl आ जाएगा, PCl5 से यहाँ पर क्या आ जाएगा आपका Cl replace हो जाएगा, तो ये प्रोडक्ट बन जाएगा आपका सेकंड O H C O C L, अब ये वाला भी नहीं आएगा और ये दोनों सी एल रिप्लेस कर दिए, ये तो गलत हो गया, और साइड प्रोडक्ट आपके पास बन जाएगा P O C L three और प्लस एच सी एल। ओके बच्चों, नेक्स्ट लेते हैं अगला question. C H three C H two C W S C L two red phosphorus A alcoholic chaos B, what is the B? B पूछ रहा है क्या प्रोडक्ट बनेगा आपका। तो देखिए बच्चों, ये हमारे पास क्लोरीन रेड फॉस्फोरस ये कैटलिस्ट होता है, ये रिएक्शन हो गई हमारी H V Z, Hell Volhard Zelinsky reaction. Alpha chloro जो है ना, अल्फा हाइड्रोजन कंटेनिंग वाले जो अल्फा हेलोजन या सॉरी अल्फा हाइड्रोजन कंटेनिंग जो कार्बोक्सिलिक एसिड होते हैं वो H V Z reaction show करते हैं, एच वी जेड। तो पहले में हमारे पास ये अल्फा होता है बच्चों, तो यहाँ से रिप्लेस करके हम ले लेंगे सी एच थ्री, पहले देखो C H two C double O H और यहाँ से सी एल टू की रिएक्शन करा रहे हैं और रेड फॉस्फोरस कैटलिस्ट का काम कर देगा, तो ये आ जाएगा C H three C H C L C double O H. ठीक है बच्चों, तो ये हमारा साइड प्रोडक्ट बन जाएगा H C L. One chlorine atom is replace by one hydrogen. ठीक है, यहां से एक हाइड्रोजन, यहां से एक निकल जाएगा। फिर हमारे पास आगे अल्कोहलिक क्या चाह रहा है, एलिमिनेशन रिएक्शन होगी, एलिमिनेशन, एलिमिनेशन हो जाएगा हमारे पास। एलिमिनेशन में देखिए बच्चों, ये है अल्फा बीटा एलिमिनेशन, ये आपके पास यहाँ से एक हाइड्रोजन भी निकल जाएगा, तो ये साइड प्रोडक्ट निकलने के बाद में बच जाएगा C H two double bond C H C double O H. तो third answer is correct. Next, C three H nine can not represent. देखिए C three N H nine can not represent पूछ रहा है, तो हमारे पास मिनिमम कार्बन कितने आ रहे हैं, तीन आ रहे हैं। तो देखिए वन डिग्री के लिए हमारे पास जैसे हमको रिप्रेजेंट करना है तो ये वन डिग्री एमीन आ गया हमारे पास, और टू डिग्री रिप्रेजेंट करना है तो बच्चों हम यहाँ पर एक कार्बन और ले सकते हैं। ठीक है, तो ये टू डिग्री एमीन हो गया, और थ्री डिग्री के लिए हमारे पास तीन कार्बन हमको चाहिए चाहिए कम से कम, तो ये थ्री डिग्री एमी, एमीन आ गए। ये एमीन तो रिप्रेजेंट कर सकते हैं अपन, लेकिन क्वाटरनरी सॉल्ट कैसे रिप्रेजेंट है? क्वाटरनरी में बच्चों हमारे पास आर फोर एन प्लस और एक्स माइनस इस तरह के सॉल्ट बनते हैं। तो ये क्वाटरनरी सॉल्ट को कभी रिप्रेजेंट कर नहीं सकता क्योंकि minimum four carbon is required, right. Next question लेते हैं बच्चों।
Which of following amine will not respond to carboxylic, sorry, carb, carbyl amine reaction? मतलब कौन सा कार्बिल एमिन अभिक्रिया नहीं दर्शाता है कार्बिल एमिन रिएक्शन। देखिए बच्चों, कार्बिल एमिन रिएक्शन होता है आइसोसाइनाइड टेस्ट, इसका दूसरा नाम आइसोसाइनाइड टेस्ट है, और ये देते हैं हमारे पास all one degree amine, all one degree amine give this test, this reaction बोल दो या this test बोल दो। तो वन डिग्री एमाइन देखो एथिल एमिन है बच्चों, तो एथिल एमिन हो गया C two H five N H two, तो ये टेस्ट दे देगा आपका। और C H three N H two ये भी वन डिग्री एमिन हो गया हमारे पास, यहाँ वन डिग्री हो गया। और एनिलिन आपके पास है एन एच टू, तो ये भी दे देगा हमारे पास, तो टू डिग्री नहीं देगा, तो सेकंड आंसर हमारा आ जाएगा, क्योंकि इसके लिए कंडीशन हमारे पास क्या है भैया, आप रिएक्शन किसके साथ कराते हुए पता ही आपको, क्लोरोफॉर्म की रिएक्शन बेसिक मीडियम के अंदर और वन डिग्री एमाइन से कराते हैं, तो आइसोसाइनाइड, और आइसोसाइनाइड का एक अपन कह सकते हैं स्मेल आती है, बैड स्मेल आती है, इसको अपन बोलते हैं आइसोसाइनाइड टेस्ट या carbyl amine reaction, C H three N C बन जाता है इसमें। नेक्स्ट लेते हैं अपन, Gabriel synthesis is use for the preparation of the, देखिए ग्रेबिल सिंथेसिस का अपन यूज करते हैं बच्चों only one degree aliphatic amines, one degree aliphatic amines ही इससे बना सकते हैं अपन, क्योंकि अपन स्टार्टिंग करते हैं इसमें थैलेमाइड लेते हैं पहले, स्टार्टिंग में क्या लेते हैं, थैलेमाइड ले लेते हैं अपन यहाँ से, ये थैलेमाइड होता है। फिर इसकी रिएक्शन कराते हैं सबसे पहले बेस के साथ, तो यहाँ एन मतलब एक सॉल्ट बन जाएगा, पहले तो अपने पास एक सॉल्ट बना लेंगे। अब ये क्या बनेगा, न्यूक्लियोफाइल बन जाएगा बच्चों, न्यूक्लियोफाइल बनेगा। अब देखो यहाँ पर हम एल्किल हेलाइड ही लेते हैं, एलिफ मतलब एरोमेटिक नहीं लेते, क्योंकि एरोमेटिक में फिर यहाँ पर रेजोनेंस होने लग जाएगा, तो ये इसके ऊपर क्या करेगा, अटैक कर लेगा और ये लिविंग ग्रुप यहाँ से रिलीज हो जाएगा, एनएसआर रिएक्शन हो जाएगी यहाँ पर। और एनएसआर होते ही हमारे पास यहाँ बन जाएगा आपके पास एनआर, और इसका फर्दर हम कर देते हैं एल्कलाइन हाइड्रोलाइसिस। तो यहाँ हाइड्रोलाइसिस का मतलब है वाटर से रिएक्शन करा देंगे, मतलब हाइड्रोलाइसिस हो गया, एल्कलाइन हाइड्रोलाइसिस। यहाँ हम लिख देते हैं H, इधर आ गया OH, इधर H और इधर आ जाता है OH। देखिए ये इस तरह की कंडीशन आ गई।
तो ये बनेगा हमारे पास बच्चों R N S two, R N S two बन जाता है, वन डिग्री एमीन बन जाता है। ये है ग्रेमिल सिंथेसिस, बहुत ही इंपॉर्टेंट रिएक्शन है एनसीईआरटी की। तो ये हमारा वन डिग्री एलिफेटिक एमीन्स हम इसमें बना सकते हैं, वन डिग्री एरोमेटिक नहीं बना सकते हैं। ओके बच्चों, नेक्स्ट चलते हैं। Hinsberg reagent is, Hinsberg reagent बच्चों क्या होता है, जब आपके पास एस ओ टू सी एल जो ग्रुप होता है ना, S O two C L group, ये डायरेक्ट बेंजीन रिंग से अटैच हो जाता है। इस तरह के जो रीजेंट उनको हिंसबर्ग रीजेंट बोलते हैं। तो हिंसबर्ग रीजेंट होता है C six H five S O two C L, बिल्कुल सिंपल सी बेसिक बात है। और हिंसबर्ग रीजेंट से हम one degree, two degree, three degree amine को डिफरेंशिएट कर सकते हैं। Which is most basic, basic सबसे ज्यादा क्षारीय कौन सा होगा? देखिए बेसिक नेचर जो होती है वो हम देख रहे हैं नाइट्रोजन पर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी कितनी हाई है, यानी हम ये कह सकते हैं basic nature directly proportional to availability of the lone pair on nitrogen atom, या हम ये कह सकते हैं इलेक्ट्रॉन डेंसिटी। इलेक्ट्रॉन डेंसिटी जहां ज्यादा होगी वहां बेसिक नेचर ज्यादा होता है। तो यहाँ देखिए ये रेजोनेंस में चला गया आपका, इधर बच्चों ये भी रेजोनेंस में जा रहा है, अवेलेबिलिटी कम हो गई। देखिए एलिफेटिक जो होते हैं वो एरोमेटिक से ज्यादा बेसिक होते हैं, तो यहाँ पर देखिए ये ज्यादा बेसिक हो गया और फिर ये हमारे पास और ज्यादा बेसिक हो गया, यानी ये हमारे पास जो टू डिग्री जो होते हैं वो ज्यादा बेसिक होते हैं। तो सेकंड आंसर is हमारा करेक्ट हो जाएगा। ये आपके पास S N H C L आ गया एसिडिक मीडियम में। एसिडिक मीडियम में बच्चों एन ओ टू किस में कन्वर्ट हो जाता है, एन एच टू ग्रुप में कन्वर्ट हो जाता है। तो ये हमारे पास आ जाएगा फोर्थ। नेक्स्ट लेते हैं, the electrophile involve in the nitration of the benzene is, benzene के नाइट्रीकरण में शामिल इलेक्ट्रॉन्स ने विकर्मक है। देखिए नाइट्रेशन जो होता है ना बच्चों, ये होता है concentrate H two S O four plus H N O three का मिक्सचर, इसको बोलते हैं नाइट्रेटिंग मिक्सचर बोलते हैं इसको, नाइट्रेटिंग मिक्सचर। नाइट्रेटिंग मिक्सचर में इलेक्ट्रोफाइल होता है N O two positive, nitronium ion होता है, नाइट्रोनियम आयन। तो ये एन ओ टू पॉजिटिव हमारा इलेक्ट्रोफाइल हो जाएगा, we have as a electrophile.
On heating benzyl amine with chloroform and the ethanolic KOH product obtained. देखिए बेंजिल एमीन हमारा पास हो जाता है, ये हो गया बेंजाइल एमीन, ये बच्चों हो गया बेंजाइल एमीन, और इसकी रिएक्शन करा रहे हैं हम क्लोरोफॉर्म से C H C L three और in presence of ethanolic KOH। तो यहाँ आपको पता है कि इन दोनों की रिएक्शन से कौन सी इंटरमीडिएट बनती है, सी सी एल टू, डाइक्लोरोकार्बिन बनती है। अब ये डाइक्लोरोकार्बिन ये आपका न्यूक्लियोफाइल होता है, ये इसके ऊपर अटैक कर लेता है, तो यहाँ से टू एच सी एल रिलीज हो जाएगा। टू एच सी एल रिलीज होने के बाद में बच्चों ये बन जाएगा सी एच टू एन सी, ये बन गया बेंजिल आइसोसाइनाइड, बेंजिल आइसोसाइनाइड। तो ये हो गया fourth answer is correct. C double O P two five, P two five बच्चों क्या होता है, डिहाइड्रेटिंग एजेंट होता है, डिहाइड्रेटिंग एजेंट। तो ये क्या करता है, वाटर मॉलिक्यूल एब्जॉर्ब करेगा, यहाँ से OH ले लो और यहाँ से H ले लो, तो ये मिलके एच टू बना देगा। तो ये आपके पास आ जाएगा answer first is correct. Dehydrating agent water molecule निकाल के और ये प्रोडक्ट बना देंगे। Action of H N O two on ethyl amine give main product. देखिए बच्चों इथाइल एमीन है C two H five N H two है, इसकी रिएक्शन हमको करानी है एच, मतलब इससे एच एन ओ टू से। तो एच एन ओ टू हमारे पास क्या होता है, H O N double bond O होता है। देखिए आप इससे ऐसे शॉर्ट में याद रख सकते हो रिएक्शन को। तो ये बनेगा C two H five O H और प्लस आपके पास आ जाएगा बच्चों एन टू गैस निकल जाएगी और वाटर बन जाएगा, इथाइल एल्कोहल आ जाएगा आपका आंसर। तो third answer is correct. Which of the following carboxylic acid respond Tollens reagent test? Tollens reagent test, ठीक है। टोलन रीजेंट बच्चों क्या होता है, AgNO3 और प्लस अमोनियम हाइड्रोक्साइड का mixture, ammoniacal silver nitrate solution known as Tollens reagent. और ओवरऑल अपन इसमें याद रख लेते हैं इसको Ag2O के फॉर्म में। तो ये आपका टोलन रीजेंट होता है। अब ये देखिए एल्डिहाइड और कार्बोक्सिलिक एसिड दोनों शो करते हैं, और एसिड में क्या होता है, फॉर्मिक एसिड होता है, वो only give the Tollens reagent test. देखिए इसमें ये फॉर्मिल ग्रुप होता है बच्चों, फॉर्मिल ग्रुप की वजह से, फॉर्मिल ग्रुप, इस वजह से टोलन रीजेंट टेस्ट देता है। तब इसकी रिएक्शन कराएंगे तो ये इस ग्रुप को क्या करता है, ऑक्सीडाइज कर देता है।
और वो बना देता है O C double O H carbonic acid. अब ये आपका अनस्टेबल होता है तो ये सी ओ टू और एच टू में चला जाता है, तो ये फॉर्मिक एसिड ही शो करता है केवल, क्योंकि इसमें फॉर्मिल ग्रुप केवल इसी में होता है बच्चों, और किसी कार्बोनिक एसिड में फॉर्मिल ग्रुप नहीं होता है। जैसे एल्डिहाइड टेस्ट शो करते हैं वैसे कार्बोनिक एसिड भी टॉलेन रिएजेंट टेस्ट शो करता है। Which of following is correct order reactivity towards the alcohol for esterification? देखिए बच्चों, ये एस्ट्रिफिकेशन का मतलब है एस्टर का फॉर्मेशन, यानी आपके पास कोई भी कार्बोक्सिलिक एसिड होता है और वो रिएक्शन करता है एल्कोहल के साथ, तो ये आपके पास होता है सी टू एच फाइव, ये होता है ओ एच, तो ये लीविंग ग्रुप होता है आपका और ये आपका होता है न्यूक्लियोफाइल। ठीक है बच्चों, तो ये न्यूक्लियोफाइल क्या करता है, इस पर अटैक करता है, तो ये बन जाता है आपका आर सी ओ ओ, जैसे मैंने ले लिया सी टू एच फाइव यहाँ ग्रुप, ये बन गया एस्टर। इस रिएक्शन को बोलते हैं एस्ट्रिफिकेशन। तो एस्ट्रिफिकेशन किस पर डिपेंड कर रहा है, कार्बोक्सिलिक एसिड पर भी डिपेंड कर रहा है और एल्कोहल पर भी डिपेंड करता है। तो एल्कोहल में अपन ये कहते हैं कि जैसे जैसे क्राउडिंग बढ़ेगी न्यूक्लियोफिलिसिटी कम होती जाएगी, और यहाँ पर अपन जैसे आर ग्रुप जितना डोनर लेते जाएँगे वैसे वैसे रिएक्टिविटी क्या होती जाएगी, कम होती जाएगी। तो फॉर्मिक एसिड सबसे फास्ट शो करेगा, फिर आपका करेगा एसिटिक एसिड, और फिर जैसे जैसे ग्रुप आपने बढ़ा दिया तो यहाँ फर्स्ट सेकंड थर्ड आपका करेक्ट हो जाएगा। एस्ट्रिफिकेशन की जो रेट है वो किस पर डिपेंड करने वाली है, एक तो कार्बनिक एसिड पर, जैसे जैसे आप डोनर ग्रुप बढ़ाते जाओगे तो रेट कम होती जाएगी, क्योंकि न्यूक्लियोफाइल की अटैक करने की रेट कम हो जाएगी, यानी कार्बोनिल कार्बन पे पॉजिटिव चार्ज डेंसिटी हाई होनी चाहिए, तभी एस्ट्रिफिकेशन क्या होता है, फास्ट होता है। हम ये कहते हैं esterification directly proportional to positive charge density on carbonyl carbon. तो जैसे जैसे अपन यहाँ पर एल्काइल ग्रुप डोनर बढ़ाते जाएँगे तो यहाँ पर carbon carbon positive charge density decrease होती जाएगी। ओके बच्चों, नेक्स्ट लेते हैं। The compound having the maximum boiling point among the following. Boiling point पूछा बच्चों, बॉइलिंग पॉइंट किस पर डिपेंड करता है, मॉलिक्यूलर वेट पर डिपेंड करता है, एच बॉन्डिंग पर। तो यहाँ मॉलिक्यूलर वेट अपन देखें तो ऑलमोस्ट सेम से दिख रहे हैं, ठीक है, लेकिन यहाँ पर एच बॉन्डिंग वाला फैक्टर जो है वो डोमिनेंट होता है किसमें, एसिटिक एसिड में। एसिटिक एसिड में यहाँ पर जैसे डाइमराइजेशन हो जाता है और मॉलिक्यूलर वेट क्या हाइड्रोजन बॉन्डिंग से क्या आता है, जस्ट प्रैक्टिकली डबल आ जाता है। तो यहाँ पर अपन कह सकते हैं बॉइलिंग पॉइंट भी क्या आता है, ज्यादा आएगा इसका। तो फर्स्ट आंसर is correct.
P S C triple bond N, अब ये आपके पास आया पार्शियली हाइड्रोलाइसिस किया है, तो पार्शियली हाइड्रोलाइसिस से बच्चों क्या बनता है, इसका double bond O N H two बनता है, एमाइड बनता है, और कंप्लीट हाइड्रोलाइसिस से बनता है एसिड। अब ये आपके पास एमाइड बन गया, ये तो हो गया आपका ए। इसके बाद में B R two plus K O H ले लिया, ये आपकी रिएक्शन हो गई हाफमान हाइपोब्रोमाइड रिएक्शन। तो इसमें हमारे पास बच्चों क्या है, ये सीओ ग्रुप क्या होगा, डिसअपियर हो जाएगा और ये बना लेगा हमारे पास एन एच टू ग्रुप, ठीक है ना भाई। जैसे साइड प्रोडक्ट के टू सी ओ थ्री बनता है और के बी आर भी बनता है, लेकिन यहाँ पर अपन मेन प्रोडक्ट ले रहे हैं, मेन प्रोडक्ट हमारा क्या आ जाएगा, एनिलिन आ जाएगा। The gas evolve when the ethyl amine react with the nitrous acid. अभी मैंने थोड़ी देर पहले ही बताई थी कि आ, मतलब इसमें गैस इवॉल्व पूछा है ना, तो नाइट्रोजन गैस हो गई। अभी मैंने थोड़ी देर पहले मैकेनिज्म आपको बताई थी कि इसमें क्या क्या निकलता है, नाइट्रोजन गैस निकलता है। Ethyl alcohol react with C two H five M G B R to give main main product, ठीक है बच्चों। तो एथिल अल्कोहल यानी ये है C two H five O H और रिएक्शन करानी है C two H five M G B R से। तो बच्चों देखो ये क्या होता है, आपका बेस होता है, यानी बेस की तरह काम कर रहा है। इसमें आपके पास ये ग्रुप हो गया और ये आपका एसिड होता है, एसिड बेस रिएक्शन हो गई। और एसिड बेस रिएक्शन क्या होती है, सबसे फास्ट होती है। ये एसिडिक करेक्टर शो कर गया, तो ये बन गया आपका सी टू एच सिक्स, ये मेन प्रोडक्ट बन गया, यानी by acid A B reaction, acid base reaction. तो ये आपका हो गया third answer is correct. Acid anhydride on reaction with primary amines give. तो एसिड एनहाइड्राइड बच्चों क्या होता है, R C O O C O R, ये होते हैं आपके एसिड एनहाइड्राइड। तो ये लिविंग ग्रुप होता है आपका, यहाँ ये लिविंग ग्रुप है। अब इस पर अटैक कराना है आर एन एस टू का, वन डिग्री एमाइन। तो ये न्यूक्लियोफाइल होता है बच्चों, ये इस पर अटैक कर लेगा, तो ये बन जाएगा R C O N H R, ठीक है। तो ये एमाइड बन गया, amide, first answer is correct. Secondary amine, alcohol, imine, तो हमारे पास आ जाएगा एमाइड, मतलब ये आपकी एनएसआर हो गई एक तरह से, एसिड डेरिवेटिव की एनएसआर।
Reduction of aromatic nitro compound using F E H C L. देखिए एसिडिक मीडियम जब भी आता है ना, एसिडिक मीडियम में, तो एसिडिक मीडियम बच्चों NO2 group जो होता है Fe HCl की प्रेजेंस में ये NH2 में कन्वर्ट हो जाता है, ठीक है। तो ये बन जाएगा आपका एरोमेटिक लिया तो एरोमेटिक प्राइमरी एमीन बन जाएगी। Third answer is correct. Benzyl amine may be alkylated in the following equation, ठीक है भाई। और which of the following alkyl halide is the best suited for the action through SN1 mechanism. SN1 mechanism में स्टेबिलिटी ऑफ कार्बोकेटाइन देख लेते हैं, तो SN1 directly proportional to stability of carbocation, और कार्बोकेटाइन में बेंजाइल कार्बोकेटाइन सबसे ज्यादा स्टेबल होगा। रेजोनेंस स्टेबलाइज हो गया बच्चों, ये रेजोनेंस स्टेबलाइज हो जाएगा, इसमें डायरेक्ट आपके पास रेजोनेंस होगा तो यहाँ फेनिल अनस्टेबल हो जाएगा, और ये रेजोनेंस स्टेबलाइज कार्बोकेटाइन। तो third answer is correct. SN1 mechanism के अकॉर्डिंग पूछ रहा है आपको। Among the following strongest base in aqueous medium, देखो एक्वस मीडियम के अंदर स्ट्रॉन्गेस्ट बेस में अपन एलिफेटिक की बात करें तो 2 डिग्री सबसे Best होता है, मतलब रिजल्टेंट अपन निकालते हैं 2, आपने ऑर्डर किया 2 1 3 ए याद भी किया हुआ है, 2 डिग्री सबसे ज्यादा बेसिक होता है, ठीक है ना, 2 डिग्री 1 डिग्री और 3 डिग्री, और ये ए फॉर अमोनिया, एक ट्रिक भी होती है। तो 2 डिग्री सबसे ज्यादा बेसिक होता है क्योंकि रिजल्टेंट अपन देखते हैं वहां पर हाइड्रेशन, स्टेरिक हिंड्रेंस, ठीक है, तो कई फैक्टर इन्वॉल्व होते हैं, तो ध्यान रखना 2 डिग्री एमीन का, ये 2 डिग्री एमाइन आ रहा है हमारे पास, और एलिफेटिक होते हुए एरोमेटिक से ज्यादा बेसिक होते ही हैं, तो ठीक है अपन ये 2 डिग्री ले लेंगे। तो third answer is correct. Which of following compound will not undergo azo coupling reaction with benzene diazonium chloride? Azo coupling reaction एक ESR का एग्जांपल है बच्चों, ये है ESR electrophilic substitutions का एग्जांपल है। तो इसमें क्या ध्यान रखना होता है, जो इलेक्ट्रॉन रिच रिंग होती है वो ये रिएक्शन शो करती है। तो एनिलिन में देखिए आपके पास इलेक्ट्रॉन रिच हो गई है, और फिनोल में ये आपके पास में ये भी इलेक्ट्रॉन रिच हो गई है, और एन एन डाईमेथिल एनिलिन में भी ये इलेक्ट्रॉन रिच रिंग हो गई है। एन एन डाईमेथिल एनिलिन का मतलब आपके पास ये एन आ गया, ये सी एच थ्री और ये सी एच थ्री है। एजो कपलिंग रिएक्शन में। और अपन जो सॉल्ट लेते हैं आपको पता ही है, ये बेंजीन रिंग ले लेते हैं और ये एन टू यहाँ एक्स ले लेते हैं ऐसे। तो ये क्या करता है, इसके ऊपर पैरा पोजिशन पर अटैक कर लेता है और अटैक करके आपका जो प्रोडक्ट बना लेता है, मतलब एज एजो कपलिंग रिएक्शन होगी और एक कलर्डफुल कंपाउंड बन जाता है, कलर्ड डाई बन जाती है बच्चों, कलर्ड डाई बन जाती है। तो ये पूछा है कि कौन सा नहीं देगा, तो नाइट्रोबेंजीन नहीं देगा। नाइट्रोबेंजीन तो बच्चों डीएक्टिवेट करेगा रिंग को, ठीक है ना, और ये तीनों रिंग को क्या करेंगे, एक्टिवेट करेंगे और ये डीएक्टिवेट करेगा। Which of following species involved in the carbyl amine test? Carbyl amine reaction में बच्चों क्या होता है, हमारे पास एमीन होता है। अब ये आपके पास यहाँ पर बेंजीन रिंग भी हो सकती है और प्लस के ओ एच भी लेते हैं और plus C H C L three भी लेते हैं। तो ये हमारे पास दोनों रीजेंट होते हैं, ठीक है। और इसमें बन जाएगा आपके पास जो भी आप लोगे यहाँ पर ग्रुप, उसके अकॉर्डिंग एन सी आइसोसाइनेट बन जाएगा। When ethyl amine is treated with CH3MgBr, the product formed। देखिए एथिल एमीन में फिर यहाँ पर आपके पास एसिडिक हाइड्रोजन हो गया C two H five N H two और रिएक्शन करा रहे हैं C H three M G B R की। तो ग्रिग्नार्ड रीजेंट की सबसे फास्ट रिएक्शन बच्चों एसिडिक एसिड बेस्ड रिएक्शन होती है। तो ये हाइड्रोजन यहाँ पर क्या होता है, एसिडिक होता है, मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव अटैच है, ये है मोर एसिडिक एच। तो यहाँ ए बी रिएक्शन होगी, ए बी रिएक्शन बच्चों, तो ये आ जाएगा C H four, methane gas आ जाएगा। तो आंसर हमारा हो गया second. Rate of the reaction is fastest when the Z. देखिए बच्चों हमारे पास क्या है, आर सी ओ, ये जेड है और ये न्यूक्लियोफाइल अटैक कर रहा है, ये लिविंग ग्रुप होता है एल जी और ये अटैक करेगा न्यूक्लियोफाइल। तो यानी यहाँ पर जो रेट है ना, रेट वो किस पर डिपेंड कर रही है, नेचर ऑफ लिविंग ग्रुप पर निर्भर कर रही है। लिविंग ग्रुप का मतलब बच्चों क्या होता है, weak base are good leaving group. तो यहाँ जो स्ट्रॉन्ग एसिड से आता है उसका कॉन्जुगेट होता है वीक बेस, और वीक बेस मतलब जैसे Cl आ रहा है वो HCl से आ रहा है एक तरह से, ठीक है ना। O C two H five आ रहा है C two H five O H से आ रहा है, और O C O C H three आ रहा है तो ये C H three C double O H से आ रहा है, और एन एच टू आ रहा है बच्चों एन एच थ्री से आ रहा है। तो इसमें स्ट्रॉन्ग एसिड कौन सा है, ये है, और स्ट्रॉन्ग एसिड का कॉन्जुगेट क्या होता है, वीक बेस होता है, weak base are good leaving group. तो Cl is a good leaving group और रिएक्शन की रेट क्या हो जाएगी, फास्ट हो जाएगी।
Which give HVZ reaction, Hell Volhard Zelinsky reaction बताया था मैंने, alpha H containing carboxylic acid give this reaction, HVZ Hell Volhard Zelinsky, Hell Volhard Zelinsky reaction. ठीक है बच्चों, तो ये हमारा ऑल ऑफ these है। देखो इसमें भी अल्फा आ गया, इसमें भी अल्फा है और इसमें भी अल्फा है, तो all of these. Formic acid और एल्डिहाइड को डिफरेंशिएट करना है आपको। ठीक है बच्चों, तो अभी बताया था टोलन रीजेंट तो दोनों ही देंगे, फेलिंग सॉल्यूशन भी देंगे AgCl2। ये जैसे इनमें ये ग्रुप जो है कॉमन होता है, ये ग्रुप कॉमन है फॉर्मिल और ये फॉर्मेल्डिहाइड, ये ग्रुप दोनों में सेम आ रहे हैं, तो ये रिएक्शन शो करेंगे। लेकिन इसमें एक एक्स्ट्रा देखो कार्बोक्सिलिक ग्रुप आ रहा है, तो सोडियम बाइकार्बोनेट टेस्ट क्या देंगे, ये पॉजिटिव देगा। सोडियम बाइकार्बोनेट यानी इसके साथ में जब अपन रिएक्शन करवाएंगे तो यहाँ क्या निकलने वाली है, CO2 gas release हो जाएगी बच्चों, CO2 gas release होगी। तो third answer is correct. The correct increasing order of basic strength for the following compounds is, निम्नलिखित यौगिकों के लिए सही क्षारीय सामर्थ्य का बढ़ता क्रम है। बढ़ता क्रम पूछ रहा है, इंक्रीजिंग ऑर्डर पूछ रहा है। तो देखिए बच्चों यहाँ आपके पास ये ग्रुप आ गया डोनर, ठीक है ना, ईडीजी हो गया, ईडीजी, और ये आपका है विड्रोविंग ग्रुप, ये है ईडब्ल्यूजी। तो ईडीजी से क्या हो, बेसिक स्ट्रेंथ बढ़ जाएगी और यहाँ कोई ग्रुप ही नहीं है, तो सबसे ज्यादा बेसिक आपका हो जाएगा थर्ड और सबसे कम हो जाएगा सेकंड। ठीक है बच्चों, तो ईडीजी से अपने कहेंगे बेसिक स्ट्रेंथ जो होती है ना, basic strength directly proportional to EDG और inversely proportional to EWG। Electron withdrawing group से कम होता जाएगा और डोनर से बढ़ता जाएगा। Identify the product in the following sequence, 3 4 5 tribromo aniline. देखिए बच्चों एनिलिन होता है, ये एनिलिन लिया। अब आपके पास है 3 पर ये 1, ये 2 और ये 3। 3 पर लिख दो ब्रोमीन, 4 पर लिख दो और ये लिख दिया 5 पर। ठीक है, 3 4 टू थ्री फोर और फाइव, ठीक है बच्चों, three four five tri bromo aniline लिया। अब डाई एजोटेशन करोगे सबसे पहले, तो डाई एजोटेशन से बच्चों क्या होगा, ये ग्रुप इफेक्ट हो जाएगा इसका, यानी यहाँ पर आप डाई एजोटेशन का मतलब है ये ग्रुप आ जाएगा एन टू सी एल में कन्वर्ट हो जाएगा, डाई एजोटेशन रिएक्शन करवा देंगे तो ये ग्रुप कन्वर्ट हो जाएगा आपका एन टू एक्स, ये डायजोटिकरण से ये ग्रुप आपका कांस्टेंट रहेंगे तीनों। अब आपके पास ये रिड्यूसिंग एजेंट होता है, रिड्यूसिंग एजेंट क्योंकि इसमें पीएच बॉन्ड होते हैं, जो पीएच बॉन्ड की प्रेजेंस के कारण गुड रिड्यूसिंग एजेंट होता है। तो ये क्या करेगा बच्चों, रिड्यूसिंग रिडक्शन कर देगा, reduction in presence of H three P O two, ये होगा आपकी डाइएजोटेशन हो गई। तो यहाँ बन जाएगा बच्चों, सीधा डायरेक्ट देखोगे तो ये आपके पास बी आर, ये बी आर और ये बी आर, इसको बोलेंगे one two three tri bromo benzene. तो सेकंड आंसर हमारा करेक्ट हो जाएगा। Benzene diazonium chloride is reduced to benzene by, अभी बताया था मैंने, देखो एच थ्री पी ओ टू एक रिड्यूसिंग एजेंट होता है, एनसीईआरटी में बिल्कुल बाकायदा दे रखा है, और एक एल्कोहल जो है एथिल एल्कोहल, वो भी क्या होता है, रिड्यूसिंग एजेंट होता है। तो दोनों आंसर आपका करेक्ट हो जाएगा। Which is the, which one is the most volatile? देखो वोलेटाइल नेचर क्या होता है, वो आपका जिसमें वीक फोर्स होगा ना वो ज्यादा वोलेटाइल होगा। कहने का मतलब है कि एक वर्ड आता है आपके पास बॉइलिंग पॉइंट और एक आता है वेपोराइजेशन। तो बॉइलिंग पॉइंट के इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है vaporisation, vaporisation inversely boiling point. जिसका बॉइलिंग पॉइंट मिनिमम होगा, मिनिमम बॉइलिंग पॉइंट, तो ये मैक्सिमम होगा, ये उसका मैक्सिमम होगा। तो यहाँ आप देखिए लगभग ऑलमोस्ट सेम मॉलिक्यूलर वेट के कंपाउंड अपन देख रहे हैं। तो यहाँ थ्री डिग्री एमीन में हाइड्रोजन बॉन्ड नहीं है, बाकी में सब में देखिए हाइड्रोजन बॉन्ड की पॉसिबिलिटी है। ठीक है बच्चों, तो ये आपका second answer is correct, most volatile होगा। Two four six tri bromo aniline the product of, मतलब ये किसका प्रोडक्ट है, two four six tri bromo aniline the product electrophilic addition on, reaction देखने अपने को, electrophilic substitutions on C six H five N H two, ठीक है बच्चों, देखो C six H five N H two का मतलब ये एनिलिन है आपकी, एनिलिन, और एनिलिन पर अपन रिएक्शन कराते हैं ब्रोमीन की, ब्रोमीन की रिएक्शन करा रहे हैं। तो ये हमारे पास ई एस आर होता है, इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन होती है। तो इलेक्ट्रोफाइल ब्रोमोनियम आयन होता है इसमें, बी आर प्लस इलेक्ट्रोफाइल, या हम ये सीधा बोल दें कि बी are to molecule जो होता है वो इसके वो एक जगह यहाँ अटैक कर देगा, एक बार यहाँ अटैक कर देगा और एक बार यहाँ अटैक कर सकता है। तो ये यहाँ अटैक करेगा तो टू, फिर आ जाएगा आपका फोर, फिर आ जाएगा सिक्स। तो ये यहाँ पर लेकिन एक्सेस लेना पड़ेगा आपको, ये एक्सेस लेना पड़ेगा, ब्रोमीन वाटर यानी पोलर सॉल्वेंट लेना पड़ेगा, उसके कारण ये बनेगा आपका एन एच टू, और इधर आपके आ जाएगा बी आर, और ये बी आर, और इधर ये बी आर, वन टू थ्री। ये थोड़ा रुको बच्चों गलत कर दिया, इसको सही प्रोडक्ट बना देते हैं। एन एच टू एक बार आपका ऑर्थो पे जोड़ दो, एक बार जोड़ दो पैरा पे, और एक बार ऑर्थो डैश पर जोड़ दो। तो ये टू पोजीशन हो गई, ये फोर हो गई, ये सिक्स पोजीशन हो गई। तो electrophilic nucleophilic addition, nucleophilic electrophilic addition, electrophilic substitution reaction, second answer is correct. देखिए बच्चों एच बी एफ ये वाला कंपाउंड ले लिया, तो यहाँ पर आपके पास क्या है, फ्लोरीन आ गया, ये बड़ी वेल फेमस रिएक्शन है, Balji Simon reaction, fourth is correct, Balji Simon reaction है, नेमिंग रिएक्शन है एनसीईआरटी की। Which is most basic, सबसे ज्यादा बेसिक कौन सा है? तो बेसिक स्ट्रेंथ के लिए मैंने आपको बताया है, ये लोन पेयर आपका रेजोनेंस में चला गया, ये यहाँ पर देखो रेजोनेंस में भी जा रहा है और इसके साथ में भी रेजोनेंस कर रहा है, और ये फिर यहाँ पर देखिए एमाइड में फिर वापस ये वाला रेजोनेंस में चला गया। तो बच्चों ये सबसे ज्यादा बेसिक हुआ। Which are correct product according their reaction, कौन सा रिएक्शन के अकॉर्डिंग करेक्ट प्रोडक्ट है? तो देखिए ये वाला अभी रिएक्शन हमने लिखी थी, ये आपका ई एस आर हो गया, तो two four six tribromo aniline बनता है, तो ये करेक्ट आपका है। फिर आपके पास, अ, फेनिल आइसोसाइनाइड टेस्ट, ये आपके पास यहाँ पर फेनिल आइसोसाइनाइड बन जाएगा, कार्बिलेमिन रिएक्शन हो गई, और ये आपका रिड्यूसिंग एजेंट हो गया, तो ये इसको रिड्यूस कर रहा है, तो all of this all are correct.
Treatment of ammonia with excess of ethyl chloride will yield, मतलब आप यहाँ अमोनिया की रिएक्शन ले रहे हो और C two H five C L ले रहे हो, ये एक्सेस में ले लिया आपने, तो एक्सेस में लोगे तो बच्चों टेट्रा एथिल अमोनियम क्लोराइड बन जाएगा। जैसे पहले देखो आपके पास क्या बनेगा, C two H five N H two बनेगा, फिर दोबारा आप सी टू एच फाइव फिर सी एल आपने ले रखा है, ये लीविंग ग्रुप, फिर वापस ये अटैक करेगा इसके ऊपर, ठीक है ना। इस तरह से हम अटैक करते जाएंगे तो एक बार आ जाएगा C two H five N H, फिर वापस आप C two H five C two H five C L फिर लोगे, फिर लीविंग ग्रुप, फिर ये अटैक करेगा वापस, तो ये बन जाएगा C two H five three N, और उसके बाद में फिर वापस C two H five C L, फिर ये अटैक करेगा तो ये बन जाएगा tetra C two H five four tetra ethyl और अमोनियम, और ये आपका हो जाएगा प्लस और ये हो जाएगा माइनस। तो थर्ड आंसर is correct. ये भी एक एनएसआर का एग्जांपल है। What is the end product in the following sequence? देखिए बच्चों ये C two H five N H two से अभी एच एन ओ टू से रिएक्शन कराई नाइट्रस एसिड से, तो मेजर प्रोडक्ट क्या बना था, C two H five O H बना था। क्लियर। पी सी एल फाइव से रिएक्शन कराओगे तो ये ओ एच रिप्लेस होगा, ये बनेगा C two H five C L, ये बनेगा आपका पहला प्रोडक्ट। ये तो हो गया ए ले लिया मैंने सीधा, ये बनेगा बी, और फिर आपका एन एच थ्री से फिर रिएक्शन होगी तो ये आपका लिविंग ग्रुप हो गया और ये आपका न्यूक्लियोफाइल, तो ये बनेगा बच्चों C two H five N H two, ethyl amine हो गया answer. Second answer is correct. The final product B is, देखिए बच्चों इसमें हमारे पास C H three C H two B R दे दिया। अब देखिए ए जी सी एन से रिएक्शन हो रही है ना, ए जी सी एन ये कोवलेंट होता है, तो यहाँ पर गुड डोनर फ्री नहीं, यहाँ पर नाइट्रोजन साइड से अटैक होगा, ये लिविंग ग्रुप होगा और ये नाइट्रोजन साइड से अटैक होगा। तो ये बच्चों क्या बन जाएगा, C H three C H two N C, isocyanide major product, ये मेजर बनेगा आइसोसाइनाइड। इसके बाद में इसका रिडक्शन करवाना है, रिडक्शन कराओगे तो H टू निकल की प्रेजेंस में रिडक्शन होगा, तो C H three C H two N H C H three, तो टू डिग्री एमाइन बनेगा, टू डिग्री एमाइन। तो ये आपका पास देखो बच्चों C H three C H two ये आ रहा है और एन एच और सी एच थ्री, तो second answer is correct. The compound that undergo the decarboxylation most readily under mild condition, कौन सा यौगिक मंद परिस्थिति में सर्वाधिक विकार्बोक्सिलीकरण देगा? देखिए बीटा कीटो एसिड होते हैं ना, वो फास्ट डिकार्बोक्सिलेशन शो करेंगे। देखिए बच्चों यहाँ पर ये है अल्फा और ये है बीटा, देखिए और किसी में भी कंडीशन नहीं आ रही यहाँ पर। डीकार्बोक्सिलेशन जो है बीटा कीटो एसिड होते ना, वो फास्ट डीकार्बोक्सिलेशन देते हैं, फास्ट डीकार्बोक्सिलेशन क्यों देते हैं आपको पता ही है, क्योंकि इसमें एक किलेशन होता है, रिंग बन जाती है, ठीक है, रिंग से स्टेबिलिटी क्या होती है, ज्यादा आ जाती है, रिंग फॉर्मेशन हो जाता है इसमें। तो ये पोजीशन अल्फा और ये बीटा, बीटा कीटो एसिड बोलेंगे, तो सेकंड आंसर इज करेक्ट. फिर देखिए अब हमारे पास C six H five C H two N H two, ये आपका हिंसबर्ग रीजेंट आ गया, तो हिंसबर्ग रीजेंट से रिएक्शन हो रही है यहाँ पर। तो देखिए C six H five C H two N H two और ये बच्चों है हमारे पास C L S O two C six H five, तो यहाँ से एक एच सी एल निकल के ये बन जाएगा C six H five C H two N H C six H five. तो ये आपके पास है एन बेंजिल सल्फोनेमाइड। अब ये बच्चों इसमें क्या एसिडिक हाइड्रोजन पड़ा अभी भी, ये है एसिडिक एच, तो ये एसिडिक एच जो होगा वो बेस में डिजोल्व होगा, ये रिएक्शन करेगा NaOH के साथ, Na से रिएक्शन करके क्या बना लेगा, सॉल्ट बना लेगा, यहां से H निकल जाएगा और ये आ जाएगा Na प्लस, तो ये बना लेगा C six H five C H two N, ये एस ओ टू और ये सी सिक्स एच फाइव, तो ये आपका N हो गया और ये आ जाएगा आपका Na प्लस, ये सोल्यूबल बन जाएगा, तो ये एक्वस NaOH में सोल्यूबल होगा।
B R two C S two P P, देखो बच्चों ये कार्बन डाई सल्फाइड ले लिया अपने पास, ठीक है, ये आपके पास है non polar solvent, non polar solvent. तो नॉन पोलर सॉल्वेंट में रिएक्शन की जो रेट होती है वो पोलर सॉल्वेंट से कम रहती है। तो यहाँ पर ब्रोमीन का अटैक जो होता है या तो ऑर्थो पे होता है या फिर पैरा पे हो पाता है। तो एक प्रोडक्ट ऑर्थो बन जाएगा और एक पैरा बनेगा, ऑर्थो और एक पैरा। और यहाँ पर थर्ड ऑप्शन में mixture of the one and, तो मिश्रण ये आपका थर्ड आंसर ठीक है। ठीक है बच्चों, ये आपका ईएसआर का एग्जांपल है, इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन है, ब्रोमिनेशन हो रहा है। और यदि आप यहाँ पोलर सॉल्वेंट लेते तो टू मतलब ऑर्थो और पैरा और ऑर्थो डेस्पा अटैक हो जाता, अदरवाइज आपका या तो ऑर्थो पर या होगा पैरा पर होगा, तो दोनों का मिक्सचर बन सकता है। अब आइए बच्चों हम identify the compound ABC in the following reaction. एक रिएक्शन की sequence question C H three B R आ रहा है, एम जी बी आर, तो पहले स्टेप में बच्चों हमारे पास आ जाएगा C H three M G B R, Grignard reagent बन जाएगा, जी आर बनेगा, जी आर, ये बनेगा आपका ए। अब रिएक्शन नेक्स्ट सी ओ टू से करवा रहे हैं अपन और वाटर, तो ये रिएक्शन हमारे पास पहले भी आ चुकी, तो C H three C double O H बन जाएगा हमारे पास, ये हमारा बी स्टेप आ जाएगा। और फिर C H three O H से हमारे पास एस्टर फॉर्मेशन एस्टिफिकेशन होगा, C H three C sorry C H three O H, तो ये आपका लिविंग ग्रुप और ये इस पर अटैक कर लेगा, तो ये बनेगा C H three C O O C H three, तो ये आपका पास आ जाएगा C H three M G B R acetic acid, third answer is correct. तो बच्चों अब हम आते हैं इंटीजर टाइप वाले क्वेश्चन पर, न्यूमेरिकल वैल्यू वाले। तो देखिए how many amine can be prepared by Gamble synthesize reaction. तो इसमें हमारे पास आइसोब्यूटाइल एमीन देखेंगे, तो आइसोब्यूटाइल एमीन हो गया आपका, पहले स्ट्रक्चर बना लेंगे, इसमें वन डिग्री एमीन आ गया। फिर आता टू फेनिल एथेनेमाइन, तो एथेनेमाइन ये हो गया आपका एन एस टू, और यहाँ जोड़ दिया आपने बेंजीन रिंग, ठीक है बच्चों, तो इसमें भी एन एस टू ग्रुप हो गया। फिर आता है N methyl benzyl amine, benzyl amine क्या होता है, ये है बेंजिल एमाइन, ठीक है। अब यहाँ पर आपको क्या करना है, एक एच हटाना है, तो यहाँ से एक एच हटा दिया और यहाँ जोड़ दिया सी एच थ्री, तो एन मेथिल बेंजिल एमाइन हो गया। लेकिन ये टू डिग्री एमाइन हो गया है, ये टू डिग्री एमाइन है। देखो उसमें एन एच टू था, इसमें एन एच टू ग्रुप नहीं है। फिर आता है एनिलिन। एनिलिन के अंदर बच्चों ये एरोमेटिक हो गया है, ये आपके पास हो गया बेंजीन रिंग के साथ एन एच टू, ये लेकिन एरोमेटिक हो गया, एलिफेटिक नहीं है। फिर आता है टू फेनिल प्रोपेनेमाइन, तो प्रोपेनेमाइन होता है हमारे पास, तीन कार्बन ले लेंगे ऐसे, एन एच टू लेंगे और यहाँ जोड़ देंगे बेंजीन रिंग, सॉरी दो नंबर पर यहाँ एन एच टू जोड़ देंगे दोनों, ठीक है बच्चों, दो नंबर पे sorry phenyl group, phenyl group जोड़ देंगे, पी एच बेंजीन रिंग जोड़ देंगे। तो ये आपके पास यहाँ एन एच टू ग्रुप है, लेकिन ये एरोमेटिक आ गया, तो एलिफेटिक जो है वो गैम्बिल सिंथेसिस बना सकते हैं। तो फर्स्ट एक हो गया, दो हो गया आपके पास, और ये हो गया तीन। तो आंसर क्या आ जाएगा आपका, एनिलिन आएगा नहीं, और ये बीच वाले ये ये भी नहीं आएगा, ये भी नहीं आएगा, ये ये और ये, तो आंसर हो गया zero three, zero three is correct answer. Next लेते हैं, how many reaction belong to the electrophilic aromatic substitutions. कितनी रिएक्शन इलेक्ट्रोफिलिक एरोमेटिक सब्स्टिट्यूशन से है? तो ब्रोमिनेशन ऑफ एसीटेनिलाइड, एसीटेनिलाइड बच्चों जानते हो आप क्या होता है, एसीटेनिलाइड ये होता है N H C O C H three, इसको बोलते हैं एसीटेनिलाइड। और ब्रोमिनेशन करेंगे बी are to से, तो वही वाली बात, यहाँ पर रिएक्शन जो है या तो ब्रोमीन ऑर्थो पे अटैक करेगा पैरा पर, तो ये एस आर हो जाएगा आपका। फिर आपका coupling reaction of aryl diazonium, ये भी आपकी क्या होगी, मतलब ई एस आर हो जाएगी, तो दो रिएक्शन हो गई आपकी। डाइजोटेशन ऑफ एनिलिन, ये नहीं होगा आपका E S R. Acylation of aniline, ये भी नहीं होगा। एसाइलेशन का मतलब आपके पास एसाइल ग्रुप अटैक अटैक हो रहा है, ठीक है ना। एसाइलेशन का मतलब है कि आपके पास एसिड डेरिवेटिव कोई आ रहा है इस तरह से, और साथ में एनिलिन आ रहा है आपके पास, और ये लिविंग ग्रुप, और ये इस पर अटैक करता है, तो ये ई एस आर नहीं होगा बच्चों, तो आंसर होगा जीरो दो, जीरो टू आंसर हो जाएगा।
Of the following amine how many can carbyl amine reaction. Carbyl amine reaction के लिए क्या बताया था, वन डिग्री एलिफेटिक और एरोमेटिक एमाइन दोनों दे देंगे। तो देखिए यहाँ पर आपके पास ये एन एच टू आ गया, ये एरोमेटिक भी काउंट हो जाएगा, ये भी काउंट हो जाएगा, ये टू डिग्री है बच्चों ये नहीं होगा, ये थ्री डिग्री ये काउंट नहीं होगा, तो आंसर हो गया zero three. How many aromatic amine are possible from C seven H nine N. Aromatic amine पूछा बच्चों, तो देखो एरोमेटिक में बेंजीन रिंग बना लेंगे पहले तो एक, फिर यहाँ पर आपने एरोमेटिक अमाइन पूछा है तो एक एन एच टू यहाँ जोड़ दीजिए और एक सी एच थ्री लगा दीजिए। तो ऑर्थो मेटा पैरा के अकॉर्डिंग आप देख लोगे यहाँ पर, ठीक है बच्चों। एक तो ये हो गया आपका, तो ये ऑर्थो पैरा मेटाटोल्यूडिन हो गए तीन। तो इसके बाद में आपके पास एक ये बन जाएगा आपका N H C H three, और दूसरा पॉसिबल अपन एक बनाने में तो ये भी बनाते हैं, लेकिन ये आपका एरोमेटिक एमाइंस के अंदर अपन काउंट करेंगे इसको, लेकिन ये सॉरी एलिफेटिक हो गया ये बच्चों, ये एलिफेटिक हो गया है क्योंकि एन एच जो है डायरेक्ट रिंग से अटैच होना चाहिए। तो इसमें आंसर आपका आ गया zero four, zero four is correct. How many primary amine are possible with formula C four H eleven N. तो बच्चों देखो इसमें वन बाई वन अपन ऐसे बना सकते हैं। एक बार आप इसको एन एच टू को ले जाओ टू डिग्री, दो तो ये बन गए, फिर आप आइसो स्ट्रक्चर बना के एक बार ये हो गया, और वैसे याद भी कर सकते हो कि चार कार्बन के चार रेडिकल तो चार ही बनेंगे, तो आंसर हो गया zero four. How many oxygen atom are present in product. तो बच्चों हीटिंग इफेक्ट है बच्चों, ब्लैंक रूल जो आपका है कि आप दोनों सी डब्ल्यू के बीच में जीरो और वन कार्बन होता है तो डीकार्बोक्सिलेशन होता है ब्लैंक रूल के अकॉर्डिंग। तो यहाँ से सी ओ टू रिलीज हो जाएगा और dicarboxylic acid give the monocarboxylic acid. तो इसमें प्रोडक्ट में कितने ऑक्सीजन एटम है, टू एटम है, तो आंसर हो गया zero two. Among the following compound, how many will produce a Schiff base on reaction with cyclopentanone? तो यहाँ आपको कितने साइक्लोपेंटेनोन से विक्रिया करके सिफ क्षार उत्पन्न करते हैं। तो बच्चों देखिए साइक्लोपेंटेनोन का पहले अपन ऐसे स्ट्रक्चर बना ले, ये साइक्लोपेंटेनोन होता है, इसकी रिएक्शन आप करवाते हो वन डिग्री एमीन से, तो ये बनता है सिफ बेस, इसको कहते हैं बच्चों सिफ बेस। तो इसमें देखिए आपके पास ये एक काउंट हो गया आपका, फिर ये दूसरा काउंट हो गया, ये तीसरा काउंट हो गया, ये टू डिग्री आएगा उसमें नहीं बनेगा, थ्री डिग्री में नहीं बनेगा बच्चों, इसमें भी नहीं बनेगा, तो जीरो थ्री आंसर हो गया, जीरो थ्री आंसर is correct. ठीक है बच्चों। How many moles of CO2 will release when following compound treated with heat? यौगिक को गर्म करेंगे तो कितने मोल CO2 निकालेगा? तो बच्चों देखो बीटा कीटो एसिड वाला केस आ रहा है, यहाँ पर ये पोजीशन आप देख रहे हो, ये अल्फा है, ये बीटा है, ये पोजीशन भी वही देख लो आप यहाँ पर इसके रेस्पेक्ट में ये अल्फा है और ये बीटा है। तो बीटा कीटो एसिड में ये भी CO2 निकलेगा, ये भी निकलेगा और ये भी निकलेगा और ये भी निकलेगा, और ये प्रोडक्ट फाइनल आपका कन्वर्ट जो हो जाएगा डबल बॉन्ड ओ, तो यहाँ फोर CO2 molecule जो है आपके रिलीज हो जाएंगे यहाँ बीटा कीटो एसिड के कारण बीटा कीटो एसिड बन रहा है due to beta keto acid. Beta keto, keto acid में डीकार्बोक्सिलेशन फास्ट होता है, तो जीरो फोर आंसर आपका करेक्ट।
How many compound that will give Hofmann bromamide reaction, कितने यौगिक हॉफमान ब्रोमाइड अभिक्रिया देंगे? तो यहाँ देखिए बच्चों, हॉफमान ब्रोमाइड में C O N H two group होना चाहिए, C O N H two group है। अब यहाँ पर ये क्या है, पहले रिएक्शन हो जाती है, Hofmann bromide B R two plus K H होता है, तो एसिडिक हाइड्रोजन रिमूव होकर के भी हो सकती है, लिविंग ग्रुप आ रहा है यहाँ पर, तो ये भी रिएक्शन पॉसिबल है। लेकिन देखो यहाँ पीएच आ गया बच्चों, ये रिएक्शन नहीं होगी, और एक ये वाले भी रिएक्शन पॉसिबल है, तो वन एंड टू, तो ये आपका जीरो फोर आंसर हो गया। Which of following amines how many will test with Hinsberg reagent? Hinsberg reagent का मतलब है SO2Cl के साथ में, और यहाँ वन डिग्री भी दे देंगे बच्चों, टू डिग्री भी दे देंगे अमाइंस, और थ्री डिग्री अमाइंस नहीं देंगे क्योंकि उनमें हाइड्रोजन नहीं है। तो यहाँ देखिए ये वन हो गया, ये, ये भी देगा, ये थ्री डिग्री ये नहीं देगा, तो one two three and four answer हो गया zero four, zero four is correct answer बच्चों। नेक्स्ट ले रहे हैं, amongst the following order how many orders are correct according their basic strength, कितने क्रम क्षारीय सामर्थ्य के अनुसार सही है। देखिए यहाँ हमारे पास टू डिग्री अमाइन हो गया, वन डिग्री से ज़्यादा बेसिक है, और ये एलिफेटिक बच्चों एरोमेटिक से ज़्यादा बेसिक हो गया, और फिर देखिए यहाँ एन सी विड्रोविंग ग्रुप आ गया है, और ये डोनर मतलब इसमें कोई विड्रोविंग नहीं है तो ये ज़्यादा बेसिक है, ये सी एल इलेक्ट्रॉन विड्रोविंग हो गया है बच्चों, तो ये काउंट नहीं करेंगे अपन, तो zero three answer. Identify how many compound are more basic than aniline, aniline से ज़्यादा बेसिक होना चाहिए। तो बच्चों देखो एलिफेटिक जो होते हैं, aliphatic amine more basic than aniline, तो यहाँ आपके पास ये एलिफेटिक है, ये एलिफेटिक है, तो ये दोनों आ गए आपके पास, और आपके पास यहाँ देखिए डोनर ग्रुप ऐड हो गया ईडीजी, तो ये भी एनिलिन से ज़्यादा बेसिक हो गया, तो आंसर कितना हो गया, तीन हो जाएगा। ये विड्रोविंग हो गया बच्चों, और ये एमाइड आपके पास आ गया, ये कम बेसिक होते हैं, तो आंसर हो गया हमारा वन टू और थ्री, जीरो थ्री आंसर हो गया।
C O N H two B R two N H R N H two N A B R N A two, the number of moles of N consume in the above reaction. कितने मोल एन के कंज्यूम हो रहे इस रिएक्शन में? देखिए बच्चों यहाँ पर दो एसिडिक हाइड्रोजन है, पहले दो एसिडिक हाइड्रोजन रिमूव करने में दो मोल एन काम में आते हैं और फिर वापस इसका अल्कलाइन हाइड्रोलाइसिस होता है। तो इसमें देखिए सबसे पहले इसकी जो मैकेनिज्म होती है ना उसके अकॉर्डिंग बात होती है। ये हाइड्रोजन दो पहले हटते हैं आपके, ये दो हाइड्रोजन हटेंगे, हटेंगे तो यहाँ टू मोल कंज्यूम हो जाएंगे और ये बन जाएगा R C O N, acyl nitrene बनती है, सॉरी एसाइल, हाँ सॉरी एसाइल नाइट्रिन बनती है, जैसे कार्बिन बनती है ना वैसे ही इसमें इंटरमीडिएट होती है, ये होती है एसाइल नाइट्रिन इंटरमीडिएट। फिर इसमें रीअरेंजमेंट होता है बच्चों इसमें, तो R N C double bond O alkyl isocyanate और इसका हाइड्रोलाइसिस होता है। तो यहाँ पर आपके पास एन के कितने मोल काम में आ जाते हैं, दो मोल काम में आ जाते हैं। देखिए यहाँ दो मोल काम में आ जाते हैं, तो ये बनेगा आर एन एस टू और plus N A two C O three. देखिए तो यहाँ दो मोल एन एच क्या हो गया ना, तो टोटल कितने हो गए जीरो फोर, चार मोल काम में आएंगे बच्चों। JEE में पूछा हुआ भी क्वेश्चन है, ये बहुत अच्छा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है एनसीईआरटी का। बच्चों अब हम आते हैं फोर्टीन नंबर क्वेश्चन के ऊपर। Which of following reaction, how many reaction will give primary amine. देखिए ये हमारे पास हाफमान ब्रोमेमाइड रिएक्शन हो गई, तो इसमें प्रोडक्ट हमारे पास C H three N H two आ जाएगा। ये जो सी ओ ग्रुप है वो डिसअपियर हो जाता है बीच में मैकेनिज्म से, क्योंकि ये सी ओ सी ओ टू में चला जाता है, यानी मैकेनिज्म से अपन एक्सप्लेन किया है। Lithium aluminium hydride is a strong reducing agent, ये रिड्यूसिंग एजेंट होता है हमारे पास, तो ये कन्वर्ट कर देगा C H three C H two N H two में, ये भी वन डिग्री अमाइन हो गया। फिर हमारे पास ये जो है C H three N C जो है ना बच्चों, ये हमारा कन्वर्ट हो जाएगा एन एच और ये है सी एच थ्री, ये टू डिग्री अमाइन हो गया, टू डिग्री अमाइन। इसके बाद में फिर ये एमाइड आ गया हमारे पास, तो इससे वापस ये C H three C H two N H two में कन्वर्ट हो जाएगा, ये भी वन डिग्री अमाइन हो गया, ये भी वन डिग्री है, ये भी वन डिग्री अमाइन। तो हमारे पास कितनी रिएक्शन प्राइमरी अमाइन बना रही है, फर्स्ट हो गया, सेकंड हो गया, थर्ड नहीं होगा और फोर्थ, यानी जीरो थ्री आंसर हो जाएगा जीरो थ्री। तीन रिएक्शन होगी बच्चों। नेक्स्ट लेते हैं फिफ्टीन। देखो अब हमारा लास्ट क्वेश्चन आ गया है, ठीक है बच्चों। तो लास्ट क्वेश्चन भी हमने वैसे पहले बात कर ली थी, फिर भी वापस देखिए, ये आपका है पोलर सॉल्वेंट, पोलर सॉल्वेंट है, पोलर प्रोटिक पीपीएस बोलते हैं, पोलर प्रोटिक सॉल्वेंट है ये। तो पोलर प्रोटिक सॉल्वेंट के अंदर क्या होता है बच्चों, इसकी जो रिएक्शन है ई एस आर फास्ट हो जाती है, या मैं ये कह सकता हूँ कि यहाँ पर अटैक जो होता है ऑर्थो पर, पैरा, ऑर्थो, पैरा और ऑर्थो डैश तीनों पर अटैक हो जाएगा। तो प्रोडक्ट आपका इसमें जो बनेगा, देखिए इसके अंदर इस तरह से पोलराइजेशन डेवलप होगा, डेवलप होते ही यहाँ पर वन बाई वन इस तरह से यहाँ पर और तीनों जगह अटैक हो जाएगा पोलर सॉल्वेंट में एच टू की। बी आर, बी आर और बी आर, ये बन गया two four six, two four six tri bromo aniline. तो इस प्रोडक्ट में बच्चों कितने ब्रोमीन है एटम है, उत्पाद में कितने बी आर परमाणु उपस्थित है, तो ये हो गया हमारे पास जीरो थ्री। तो बच्चों देखिए मैंने काफ़ी पेपर इजी और स्कोरिंग बनाया है। अ, मैं एक्सपेक्ट करता हूं कि सभी बच्चों ने बहुत अच्छा पेपर किया होगा और मैं ये चाहता हूं कि पूरे में से पूरे स्कोर जो है काफ़ी बच्चों ने किया होगा और काफ़ी एनसीईआरटी बेस्ड, टोटली मैं ये कहूँ कि एनसीईआरटी बेस्ड पेपर है और आपने प्रॉपर फॉलो किया होगा, आपका अच्छा हुआ होगा और भी आप अच्छे करते रहिए, लगे रहिए बच्चों। ओके, thank you, जय जय CLC.